नमस्कार साथियों, Current Affairs की इस क्लास में मैं सोनवीर मलिक आपका स्वागत करता हूँ। तो बच्चों ये आज हम करने वाले हैं <coughs> टॉप 100 एमसीक्यू दिसंबर 2021 के। तो इस तरह से अब हमारी जो 2021 है आज वो पूरी हो जाएगी कंप्लीट बच्चों, ठीक है, पूरी की पूरी कंप्लीट हो जाएगी। इसके अलावा एक क्लास 2021 की पूरी 2021 को देखकर मैं और लेके आऊँगा जिसमें भी टॉप 100 क्वेश्चन ही होंगे, और वो होंगे ऐसे जो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि इनके अलावा भी वो क्वेश्चन भी आ सकते हैं बच्चों, ठीक है, इनके अलावा भी वो क्वेश्चन आ सकते हैं वो देखने के लिए, ठीक है। चलो तो तैयार हो भाई, एक बार शुरू में ही जल्दी से शेयर और लाइक कर दो क्लास को, बल्कि तो व्यूअर्स नहीं दिख रहे ऊपर वाले। हाँ जल्दी से बच्चों एक बार शेयर और लाइक करके आगे बढ़ेंगे क्लास में, और बहुत मज़ेदार क्लास है और बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस का कलेक्शन है। और मैं बताऊं आपको, क्योंकि अब दिसंबर आ गया है, उसके बाद मैंने मार्च तक की आपको करवाई रखी है। अगले वीक मैं कोशिश करूंगा कि आपको अप्रैल भी करवा दूं, ठीक है, अप्रैल 2022, ठीक है। फिर शुरू करेंगे टॉप 150, किसका टॉप 150 शुरू करेंगे 2022 का बच्चों, क्योंकि अभी जितनी भी करवाई है हमने उसमें ज्यादा ज्यादा सवाल है, है ना, ज्यादा ज्यादा सवाल हैं, 250 300, फिर टॉप 150 में उसे भी कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। चलो करते हैं शुरुआत बच्चों। चलो बहुत ही बढ़िया कि हाल ही में किस राज्य ने नागरिकों के लिए कॉल your corp, corp जानते हो ना, कॉप कहते हैं पुलिस वगैरह को, ठीक है। तो आपने कॉप को यानी पुलिस को बुलाओ, पुलिस बुलाने के लिए एक ऐप लॉन्च किया है, किसने किया है जल्दी बताओ। ये लॉन्च किया है नागालैंड ने। किसने बच्चों? नागालैंड ने, ठीक है, जिसका नागा खीरा क्या है, जीआई टैग मिला हुआ है ना, इसके नागा खीरा को क्या मिला हुआ है, जीआई टैग मिला हुआ है बच्चों, है ना, नागालैंड, ठीक है। राजधानी क्या है नागालैंड की, बताना जरा, नागालैंड की राजधानी क्या है? मुख्यमंत्री है नेफ्यू रियो, मुख्यमंत्री है नेफ्यू रियो। जल्दी से राजधानी बताओ मुझे नागालैंड की, जल्दी से बताओ बच्चों क्या है नागालैंड की राजधानी, क्या है? कोहिमा बच्चों, ठीक है, कोहिमा राजधानी है और नेफ्यू रियो वहां के मुख्यमंत्री हैं बच्चों, ठीक है। पुलिस मुख्यालय में लॉन्च किया गया तो पुलिस से सीधे संपर्क बच्चों कर सकते हैं और पुलिस और जनता को नजदीक लाने का प्रयास है, क्योंकि आपने देखा होगा पुलिस से थोड़े थोड़े से लोग कटे कटे रहते हैं ना, है ना, पुलिस से उतना ज्यादा फैमिलियर लोग होते नहीं है। दूसरा है ट्विटर के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी, जिसे बोलते हैं हम चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सीईओ। तो ट्विटर के नए सीईओ, मैं ध्यान रखना कब के अनुसार हम पढ़ रहे हैं, दिसंबर 2021 के अनुसार, ठीक है बच्चों, दिसंबर 2021 के अनुसार। कल Current Affairs की क्लास हुई नहीं थी, जिन बच्चों को ना पता हो, मुझे पता है सवाल पूछेंगे बच्चों। वो थोड़े सा बच्चों पिछले 10 एक दिन में नींद वगैरह का इशू रहा है ना, तो माइग्रेन ने कई बार अटैक किया है ना, अभी ठीक महसूस कर रहा हूँ। सैटरडे संडे इस बार पूरा रेस्ट ही किया है, कहीं गए भी नहीं है, ठीक है। तो ईश्वर ने चाहा तो अब आपका कोई ऐसा गैप होगा नहीं बच्चों, ठीक है। चलो तो लेकिन फिर भी बच्चों एक आध दिन का गैप होता भी है ना, तो वो मेरा भरोसा करिए, वो आपकी उसकी क्षतिपूर्ति मैं ही करूंगा, जरूर करूंगा, ठीक है, कैसे भी करके करूंगा।
हाँ रैपिड फायर के बारे में भी बताऊंगा, अभी पहले सवालों पे चलते हैं ना। पराग अग्रवाल बन गए हैं बच्चों, ठीक है, दिसंबर 2021 में बने थे पराग अग्रवाल। अगर बात करें डेमन गलगुट की बच्चों, तो आपको पता है ना डेमन गलगुट, ये जो नाम है ये क्या है बच्चों? डेमन गलगुट 2021 का बुकर पुरस्कार मिला था इनको, याद करो बच्चों बुकर पुरस्कार। और क्या इनकी पुस्तक थी? The promise नाम की इनकी पुस्तक थी। क्या थी बच्चों? The promise नाम की पुस्तक थी। बुकर पुरस्कार किसको दिया जाता है? अंग्रेजी की ओरिजिनल बुक को, जो अंग्रेजी में लिखी गई हो। और एक पुरस्कार है जो एक ट्रांसलेटेड बुक को भी दिया जाता है बच्चों, ट्रांसलेटेड बुक के लिए दिया जाता है कौन सा बच्चों? वो दिया जाता है बुकर इंटरनेशनल प्राइज। क्या? बुकर इंटरनेशनल प्राइज इस बार किसको दिया गया है जल्दी बताओ। बुकर इंटरनेशनल इस बार 2022 का एक भारतीय महिला को दिया गया है बच्चों, एक भारतीय महिला को दिया गया है, जल्दी बताओ कौन है, जल्दी से बताओ बच्चों कौन है जो दिया गया है, जिन्हें जो जिनकी बुक थी Tomb of Sand, Tomb of Sand, Geetanjali Shree. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया मेरे शेरों, गीतांजलि श्री को इस बार दिया गया है, ठीक है। सत्य नडेला आपको पता है माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के क्या है बच्चों, चेयरमैन है और भारतीय मूल के वो भी हैं बच्चों, ठीक है। चलो, भारतीय नौसेना के नए प्रमुख के रूप में किसने कार्यभार संभाला है? तो आपको पता है बच्चों एडमिरल जो थे, वाइस एडमिरल उस टाइम पे थे, प्रमोशन हुआ तो नेवी के एडमिरल बन गए और बन गए, उनका नाम है आर हरि कुमार। क्या नाम है बच्चों? आर हरि कुमार उनका नाम है, ठीक है। अभी हमारे थल सेना प्रमुख कौन है फिलहाल? मनोज पांडे जी हमारे कौन है बच्चों? थल सेना के अध्यक्ष हैं, है ना। मनोज मुकुंद नरवणे के बाद ये बने हैं मनोज पांडे जी थल सेना के अध्यक्ष बच्चों। और आपको पता होगा वायु सेना के कौन है? विवेक राम चौधरी या we are Chaudhary. Vivek Ram Chaudhary वायुसेना के प्रमुख हैं, ठीक है। विवेक राम चौधरी कौन है बच्चों? वायुसेना के प्रमुख हैं। तीनों आपको याद होने ही चाहिए, सोते में भी कोई पूछ ले तो ये सब हमें पता होना चाहिए बच्चों, ठीक है। चलो अगला, हाल ही में कौन सा राज्य स्ट्रीट प्रोजेक्ट योजना शुरू करने जा रहा है? स्ट्रीट प्रोजेक्ट का मतलब है गली गली तक पर्यटन पहुंचाना है, पर्यटन को गली गली तक पहुंचाने की जो योजना है स्ट्रीट, यानी अंदरूनी और भीतरी इलाकों में भी जो पर्यटन को पहुंचाने के लिए बच्चों केरल में स्ट्रीट प्रोजेक्ट चलाया गया। कौन सा स्ट्रीट प्रोजेक्ट केरल में चलाया गया है, ठीक है। यूनाइटेड किंगडम के औपनिवेशिक शासन से, औपनिवेशिक का मतलब होता है किसी की एक तरह से गुलाम होना बच्चों, ठीक है। जैसे हम भी अंग्रेजों के औपनिवेशिक शासन में रह चुके हैं लगभग 250 सालों तक, ठीक है। तो पूर्णतः मुक्त होने की घोषणा की है किसने, इनमें से किसने की है? देखूं जो बच्चे पुराने हैं उनको कितना याद है। शाबाश अभिमन्यु, शाबाश बच्चों, अभिमन्यु कह रहे हैं बारबडोस, बिल्कुल ठीक है। बारबडोस जो है इन्होंने मुक्त होने की घोषणा कर दी है, किससे? जो उनका औपनिवेशिक शासन था, किसका? इंग्लैंड का बच्चों, ठीक है। चलो, हाल ही में किस बैंक ने तेजस्विनी और हौसला योजना की शुरुआत की है? तो ये की है बच्चों जम्मू कश्मीर बैंक ने। जम्मू कश्मीर बैंक ने 18 से 35 वर्ष की आयु की लड़कियों को अपना व्यवसाय शुरू करने के लिए कौन कौन सी योजना? तेजस्विनी तभी बनेंगी ना लड़कियां, और हौसला भी तभी आएगा ना जब अपने पैरों पे खड़ी हो जाएंगी, ठीक है, जब अपने पैरों पे खड़ी हो जाएंगी। तो जम्मू कश्मीर में चली है और जम्मू कश्मीर बैंक ने चलाई है बच्चों कौन कौन सी? तेजस्विनी और हौसला योजना। विश्व एड्स दिवस यानी वर्ल्ड एड्स डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है बच्चों? ठीक है, तो पहले एक, इसकी फुल फॉर्म भी आपको पता होनी चाहिए, acquired immune deficiency syndrome. AIDS जो है उसकी फुल फॉर्म क्या है बच्चों? एक्वायर्ड इम्यून डेफिशिएंसी सिंड्रोम। इस बीमारी में व्यक्ति की रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है, जो लड़ाई लड़ने की क्षमता है, किससे बच्चों? रोगों से, वो खत्म होती चली जाती है। तो इसका जो है दिवस जो मनाया जाता है बच्चों, एक दिसंबर को मनाया जाता है। कब? एक दिसंबर को विश्व एड्स दिवस पूरी दुनिया में मनाया जाता है। मुख्य उद्देश्य क्या है इसके बारे में? एड्स के बारे में जन जागरूकता फैलाना, एड्स के बारे में जन जागरूकता फैलाना इसका उद्देश्य है। एक दिसंबर को ये मनाया जाता है बच्चों, ठीक है, एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम। अब बच्चों इस बार की थीम बड़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है, क्योंकि थीम आ सकती है ये वाली बच्चों, end inequalities and AIDS. Hindi में बच्चों असमानताओं को समाप्त करें। इनइक्वालिटीज का मतलब है असमानताएं, और एड्स का अंत करें, यानी असमानताओं का अंत करें और बच्चों एड्स का अंत करें। ये थीम है एंड इनइक्वालिटीज एंड एड्स इस बार की बच्चों, ठीक है। चलो, किस मशहूर फुटबॉलर ने रिकॉर्ड सातवीं बार सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार फुटबॉलर का बैलन डी और अवार्ड जीता है? ये जो बैलन डी और अवार्ड है बच्चों, ये दिया जाता है फ्रांस की एक पत्रिका के द्वारा, ठीक है, फ्रांस की एक पत्रिका है उसके द्वारा दिया जाता है बैलन डी और अवार्ड, और ये फुटबॉलर को दिया जाता है। और फुटबॉल के क्षेत्र का बड़ा ही क्या बच्चों एक महत्वपूर्ण अवार्ड है बैलन डी और अवार्ड बच्चों, ठीक है। तो इस बार ये किसको दिया गया था? सातवीं बार लियोनल मेसी को दिया गया था बच्चों, ये सातवीं बार, ठीक है, सातवीं बार। सबसे ज्यादा बार ये किसने जीता है? इन्होंने ही जीता है, लियोनल मेसी ने। दूसरे नंबर पे जीता है रोनाल्डो ने, क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो कि पुर्तगाल के हैं, उन्होंने पांच बार ये जीत रखा है बच्चों। कितना? पांच बार ये जीत रखा है। रॉबर्ट लेवांडोवस्की जो हैं वो भी फुटबॉलर हैं बच्चों, पोलैंड के हैं। कहाँ के? पोलैंड के वो फुटबॉलर हैं। और बच्चों इन्होंने 2021 का और 2020 का, 2020 और 21 का जो फीफा, फीफा क्या है? फुटबॉल की सर्वोच्च संस्था, तो फीफा का फुटबॉलर ऑफ द ईयर का अवार्ड जीता है। क्या जीता है? फीफा का फुटबॉलर ऑफ द ईयर का अवार्ड जीता है किसने? दो बार से रॉबर्ट लेवांडोवस्की ने। लियोनल मेसी ने लियोनल मेसी ने सातवीं बार बैलन डी और जीता है और क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने पांच बार जीत रखा है बच्चों। अगर महिलाओं की बात करें तो एलेक्सिया पुटलेस, एलेक्सिया पुटलेस हैं बच्चों। महिलाओं की बात करें तो जिन्होंने जीता है कौन सा? बैलन डी और। बैलन डी और 2021 में किसने जीता है बच्चों? एलेक्सिया पुटलेस ने महिला में, और जो पुरुषों में किसने बच्चों किसने बच्चों? लियोनल मेसी ने, ठीक है। तीनों चीज आपको ध्यान रखनी है। आगे, अरुणाचल प्रदेश सरकार ने निम्न में से किस अभिनेता को अपने राज्य का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? जैसे आपको पता होगा उत्तराखंड ने अभी हाल ही में अक्षय कुमार को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया था। किसको? अक्षय कुमार को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया था। उसी तरह से अरुणाचल प्रदेश ने किसे बनाया बच्चों? ये बनाया है संजय दत्त को। किसको बनाया बच्चों? संजय दत्त को बनाया है अरुणाचल प्रदेश ने, ठीक है, ध्यान रहेगा। चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चों। छठे ब्रिक्स फिल्म महोत्सव में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसने जीता? आपको पता होगा इस बार का जो ब्रिक्स फिल्म फेस्टिवल है वो किसके साथ हुआ? जो हमारा बावनवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव था, बावनवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव बच्चों, इन दोनों को इस बार क्या हुआ? साथ साथ में ही इन दोनों का बच्चों साथ साथ में आयोजन हुआ, ठीक है, साथ साथ में। तो छठे ब्रिक्स फिल्म महोत्सव में धनुष को मिला किसको बच्चों? धनुष को बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला। अगर बावनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव की बात करें बच्चों तो ये जो है इसमें एक बोल, बोलते हैं हर बार फोकस कंट्री, यानी किस देश पे इस बार फोकस था। तो इस बार इसमें फोकस किस पे था बच्चों? ब्रिक्स पे फोकस था। किस पे? किसी एक देश पे ना होके पूरे ब्रिक्स पे इस बार फोकस था बच्चों, ठीक है, ध्यान रखना है, बहुत महत्वपूर्ण सवाल है भाई सारे के सारे। फिर से मैं बता दूं, बावनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में बच्चों किस राज्य को फिल्म शूटिंग के लिए देश का सबसे अनुकूल राज्य, सबसे सुटेबल जो राज्य घोषित किया गया फिल्म की शूटिंग के लिए बावनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में, उसका नाम है बच्चों उत्तर प्रदेश। क्या नाम है उसका नाम? उत्तर प्रदेश है बच्चों, ठीक है। तो बावनवां फिल्म महोत्सव जो है हुआ था नवंबर 2021 में आयोजित हुआ था। विश्व एथलेटिक्स, एथलेटिक्स की जो सर्वोच्च संस्था है पूरे विश्व की बच्चों, जो एथलेटिक्स से संबंधित विभिन्न प्रतियोगिताओं का आयोजन भी करवाती है, उसने बच्चों किसे women of the year award से सम्मानित किया? विमेन ऑफ the year उस महिला को जिसने हमारे यहां पर खेल को बढ़ावा दिया है, खेल को बहुत बढ़ावा दिया, खेल में लड़कियां भी सामने आए, इस बात के लिए जो जिम्मेदार मानी जाती हैं वो हैं बच्चों इन सबसे भी पहले, हिमा दास से भी पहले, दुती चंद से भी पहले जब हम तैयारी करते थे, जब एक ही नाम गूंजता था महिला एथलेटिक्स में, और वो नाम था अंजू बॉबी जॉर्ज का। किसका बच्चों? अंजू बॉबी जॉर्ज का, ठीक है। तो women of the year award विश्व एथलेटिक्स ने दिया है अंजू बॉबी जॉर्ज को, और भारत में खेल को आगे बढ़ाने के प्रयासों के साथ साथ महिलाओं को प्रेरित करने वाली। अब आपके पड़ोस में बच्चों आपकी माताजी कह दे नहीं नहीं तू लड़की है क्या करेगी, लड़की है क्या करेगी नौकरी करके, और पड़ोस में वहीं एक लड़की सब इंस्पेक्टर बन के जाए यूपी पुलिस में, कोई लड़की आईपीएस बन के जाए, कोई दिल्ली पुलिस में कांस्टेबल बन के जाए, तो फिर माताजी भी सोचने पे मजबूर हो जाएंगी, अरे इसने देखो नाम रोशन कर दिया अपने माँ बाप का, मैं भी अपनी बेटी को तैयारी करवाऊंगी, है ना, करवाऊंगी, बिल्कुल सोचने को। तो इसी तरह से जब अंजू बॉबी जॉर्ज खेलों में आई तो और जो पेरेंट्स हैं वो भी प्रेरित हुए अपने बच्चों को कहां भेजने के लिए, के लिए बच्चों कहां भेजने के लिए, खेलों में भेजने के लिए। इसलिए विश्व एथलेटिक्स ने इन्हें सम्मानित किया है। राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस कब मनाया जाता है बच्चों? तो ये मनाया जाता है 2 दिसंबर को, प्रत्येक साल 2 दिसंबर को बच्चों, ठीक है। तो दिवस पहला जो एड्स दिवस है वो 1 दिसंबर को, प्रदूषण नियंत्रण जो दिवस है बच्चों नेशनल पॉल्यूशन कंट्रोल डे, वो 2 दिसंबर को मनाया जाता है। गो भोपाल में बहुत टाइम पहले गैस रिसाव हुआ था बच्चों, और वहां पर बहुत लोगों की जो है लाइफ प्रभावित हुई थी लंबे समय के लिए। तो उसको बच्चों, उसमें जो अपनी जान गंवा दी जिन लोगों ने, उनकी याद में मनाया जाता है नेशनल पॉल्यूशन कंट्रोल डे बच्चों, ठीक है। इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट, ये जो है इसकी ताजा रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे महंगा शहर कौन सा है बच्चों? दुनिया का सबसे महंगा शहर कौन सा है? दुनिया का सबसे महंगा शहर तो वो है बच्चों तेल अवीव। कौन सा है? तेल अवीव है बच्चों दुनिया का सबसे महंगा शहर, ठीक है। कौन सा है? तेल अवीव है दुनिया का सबसे महंगा शहर बच्चों, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है, फॉर्चून इंडिया ने भारत की 50 सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची जारी की है। इस लिस्ट में पहले स्थान पर किसे जगह दी गई है? 50 फॉर्चून इंडिया ने जो दुनिया भारत की बच्चों 50 सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची जारी की है, उसमें पहले नंबर पे है भारत की निर्मला सीतारमण, ठीक है। तो ये कौन सी सूची है? केवल भारत की महिलाओं की सूची है। ये किसकी बच्चों? केवल भारत की महिलाओं की सूची है, केवल जो भारत की है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है हमारा, महिला बैलन डी और पुरस्कार किसे मिला है? वही महिला जो बैलन डी और पुरस्कार है वो मिला है एलेक्सी एलेक्सिया पुटलेस को। किसे मिला है? एलेक्सिया पुटलेस को। क्वेश्चन पूछा है किस देश की है? ये है बच्चों स्पेन की। कहाँ की है? स्पेन की है। जहां के कौन है? राफेल नडाल। जहां के बच्चों राफेल नडाल हैं उसी देश की हैं ये, ठीक है। स्पेन के ही है ना राफेल नडाल? जल्दी बताओ यस या नो, क्या राफेल नडाल स्पेन के हैं या नहीं? जल्दी बताओ बच्चों। तो इन्होंने जीता है बच्चों बैलन डी और पुरस्कार कब के लिए?
जीता है किसके लिए? 2021 के लिए, ठीक है। चलो, कैबिनेट समिति ने भारत पर्यटन विकास निगम, भारत में जो पर्यटन के विकास के लिए बच्चों एक संस्था बनाई गई है उसे नियुक्त किया गया है। किसके, किसे नियुक्त किया गया है उसमें? संबित पात्रा को नियुक्त किया गया है। किसको? संबित पात्रा को नियुक्त उसमें किया गया है बच्चों, ठीक है। भारत जी ट्वेंटी ट्रॉइका में शामिल हुआ है। जी ट्वेंटी ट्रॉइका का मतलब क्या है? <coughs> जैसे इस बार है बच्चों, इस बार जो है कौन आयोजित कर रहा है, जल्दी बताओ जी ट्वेंटी को 2021 में कौन आयोजित कर रहा है, ठीक है। तो 2021 में कर रहा है इंडोनेशिया। कौन बच्चों? इंडोनेशिया, ठीक है। तो ट्रॉइका का मतलब है इसमें पिछला वाला, जो पिछले साल जिसने किया, अगले साल वाला, यानी तीनों देश जो मिलके जो आयोजन करवाएँगे, इस साल वाला जो आयोजन करा रहा है, पिछले साल जिसने आयोजन कराया, अगले साल जो आयोजन कराएगा, वो तीनों देश मिलके ट्रॉइका बनाते हैं बच्चों, ठीक है। तो इसमें कौन कौन है बच्चों भारत के अलावा, क्योंकि भारत में होगा 2022 का, 2020 में हुआ था बच्चों इटली में। कहां? इटली जो है इसका क्या बना था बच्चों? मेजबान। इंडोनेशिया, इटली और बच्चों इंडिया, ठीक है। इंडोनेशिया, इटली और इंडिया, ये तीन देश हैं जी ट्वेंटी ट्रॉइका में। असम राज्य सरकार ने असम का जो सर्वोच्च नागरिक सम्मान है असम वैभव दिया है किसको? रतन टाटा जी को, है ना। क्योंकि जो कैंसर से लड़ाई की है उन्होंने, जो असम राज्य ने कैंसर से लड़ाई की है, उसमें जो टाटा का जो इंस्टीट्यूट है कैंसर इंस्टीट्यूट, उसने अग्रणी भूमिका निभाई है बच्चों, उसने, है ना, बहुत अधिक काम किया है टाटा ग्रुप ने, कैंसर से लड़ने में बहुत असम की मदद की है, इसलिए रतन टाटा जी को दिया गया है असम वैभव सम्मान। कौन सा? असम वैभव सम्मान बच्चों, ठीक है। वॉल्ट डिज्नी, वॉल्ट डिज्नी तो आप जानते हो ना, डिज्नी की मूवी भी बहुत सारी आती हैं। उन्होंने अट्ठानवे साल के इतिहास में पहली बार किस महिला अध्यक्ष की नियुक्ति की है? पहली बार उन्होंने किसी महिला को अध्यक्ष बनाया है पूरे डिज्नी के अट्ठानवे साल के इतिहास में बच्चों। और उनका नाम क्या है? उनका नाम है सूजन अर्नोल्ड। बहुत महत्वपूर्ण सवाल है बच्चों, पहली बार निन्यानवे साल हो गए तो कौन सा निन्यानवे साल में पहली बार कोई काम उन्होंने किया, महिला को एक नियुक्त किया अपनी अध्यक्ष बच्चों, उनका नाम है सूजन अर्नोल्ड, ठीक है। सूजन। आयुर्वेद पर्व जो है उसकी थीम क्या है बच्चों? 2021 का आयुर्वेद जो पर्व है पोषण के लिए आयुर्वेद, ठीक है, पोषण के लिए नवंबर में नई दिल्ली में मनाया गया। आपसे पूछ सकता है जो 2021 में आयुर्वेद पर्व का कहां पर आयोजन किया गया? नई दिल्ली में। आयुर्वेद पर्व कहां हुआ? नई दिल्ली में। आयुर्वेद पर्व कहां हुआ बच्चों? नई दिल्ली में। आप ऐसे करके याद रख लो कि आयुर्वेद पर्व संसद में हुआ है, ये मान लो, ऐसे याद कर लो कि भाई आयुर्वेद पर्व संसद में मनाया गया है ना। और संसद कहां है हमारे देश में? एक ही जगह, ठीक है। ये आयुर्वेद पर्व इंडिया गेट पे मनाया गया। इस तरह से कनेक्ट कर लो आप, ठीक है। फिर आपको शहर पूछेगा, जगह नहीं पूछेगा, तो शहर आपको इस तरह से याद आ जाएगा बच्चों, ठीक है। चलो इस तरह से ज्यादा आसान हो सकती हैं चीजें। मैरियम वेबस्टर डिक्शनरी है एक बच्चों, मैरियम वेबस्टर डिक्शनरी, तो उसने 2021 किसका वर्ड ऑफ द ईयर किसे चुना है? वर्ड ऑफ द ईयर किसे चुना है 2021 का बच्चों? उसे चुना है किसने? वैक्सीन को। 2021 में ऑक्सफोर्ड ने किसे चुना था? ऑक्सफोर्ड ने चुना था बच्चों, मैंने आपको बताया था वैक्स को। ऑक्सफोर्ड ने चुना वैक्स को और बच्चों मेरियम वेबस्टर ने वैक्सीन को। एक और वैकेंसी, एक और आती है बच्चों डिक्शनरी, कॉलिन्स। कौन सी आती है बच्चों? कॉलिन्स, ठीक है। मैंने आपको बताया था कॉलिन होती है साफ करने की चीज, और कॉलिन आपको लेनी है बहुत सारी, पैसे नहीं है तो आप क्या करोगे? एनएफटी, जैसे पैसे हो ना, पैसे को जब हम करते हैं कैसे बच्चों, जब हम ऑनलाइन ट्रांसफर करते हैं ना, या तो आईएमपीएस से कर देते हैं, या एक एनएफटी, एनईएफटी होता है वैसे, है ना, एनईएफटी, तो उसे एनएफटी मान के हम कर लेंगे। भाई कॉलिन खरीदनी है तो एनएफटी से खरीदो, कॉलिन खरीदनी है तो एनएफटी कर दो पैसे, ठीक है। वैक्स जो है ऑक्सफोर्ड का वर्ड है, वैक्सीन मेरियम वेबस्टर का है। किसका? मेरियम वेबस्टर का बच्चों वैक्सीन है, ठीक है। चलो 1 से 10 दिसंबर तक किस राज्य में हॉर्नबिल महोत्सव मनाया गया? बच्चों हॉर्नबिल मनाया जाता है हर बार एक ही राज्य में, कौन सा? नागालैंड। कौन सा? नागालैंड में बच्चों। 8 दिसंबर 2021 को सातवें डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? कृषि के क्षेत्र में दिया जाता है, ये तो आपको पता ही है बच्चों, क्योंकि एम एस स्वामीनाथन एक बड़ा नाम है कृषि के क्षेत्र के बच्चों, ठीक है। तो वी प्रवीण राव को दिया गया स्वामीनाथन पुरस्कार 2021, स्वामीनाथन पुरस्कार 2021 वी प्रवीण राव को बच्चों दिया गया, ठीक है। अगला सवाल रहेगा चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल, ठीक है। चेरी कब ब्लॉसम होगी? चेरी फूल है वो कब खिलेगा बच्चों? कब खिलेगा? जब बारिश होगी, है ना। अगर सूखा होएगा तो कहां से फूल खिलेगा? तो जब बारिश होएगी तो कहां होएगी? बारिश का मतलब मेघालय, मेघ आलिए। जब जब पता चलेगा मेघ आलिए तभी तो चेरी जो है क्या होगी, तभी तो वो खुश होगी, तभी तो वो खिलेगी बच्चों, ठीक है। चलो 25 क्वेश्चन हो गए बच्चों। चलो प्रतिवर्ष विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस, कंप्यूटर के बारे में बच्चों जागरूकता फैलाने के लिए 2 दिसंबर को बच्चों, ठीक है, 2 दिसंबर को ही मनाया जाता है कंप्यूटर साक्षरता दिवस। थीम थी literacy for human centred recovery, narrowing the digital divide. बच्चों हाल ही में किस राज्य की पुलिस को प्रेसिडेंट कलर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? प्रेसिडेंट कलर पुरस्कार से किस राज्य की पुलिस को सम्मानित किया गया है? प्रेसिडेंट कलर पुरस्कार मतलब है प्रेसिडेंट की तरफ से एक तरह का सेवा के लिए मेडल बच्चों, सेवा के लिए कि आपने बहुत बढ़िया सेवा की है उसके लिए मेडल एक तरह का दिया जाने वाला, और ये हिमाचल प्रदेश की, बिल्कुल ठीक है, हिमाचल प्रदेश की, हिमाचल प्रदेश ही एलपीजी युक्त और धुआं मुक्त, एलपीजी युक्त और धुआं मुक्त बच्चों, ठीक है, एलपीजी युक्त और धुआं मुक्त राज्य बना है कौन सा? पहला हिमाचल प्रदेश बना है बच्चों। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के पहली उप बच्चों प्रथम उप प्रबंध निदेशक यानी पहली डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर कौन बनी है बच्चों, जल्दी बताओ। भारत की बनी है बच्चों, एक भारत की बनी है तो नाम एक ही है इसमें भारत का, गीता गोपीनाथ। क्या नाम है बच्चों? गीता गोपीनाथ एकमात्र नाम इसमें है जो बच्चों अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की प्रथम उप प्रबंध निदेशक, ठीक है, फर्स्ट डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर बनी है। चलो अगला, बावनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव, बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। आईआईएफआई की I double F I की फुल फॉर्म पूछे, international film festival of India बच्चों, international film festival of India क्या है? आईएफएफआई की फुल फॉर्म है बच्चों। इसने गोल्डन पीकॉक अवार्ड किस फिल्म के लिए दिया गया? ये जो गोल्डन पीकॉक अवार्ड है किसके लिए दिया जाता है? ये दिया जाता है बेस्ट पिक्चर के लिए। किसके लिए बच्चों? बेस्ट पिक्चर जो होती है ना, तो गोल्डन पीकॉक अवार्ड दिया जाता है कौन से महोत्सव में? अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में, जो भारत का इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल है, ठीक है बच्चों। तो ये रिंग वांडरिंग को दिया गया है ना, रिंग वांडरिंग को, ठीक है। रिंग वांडरिंग के निर्देशक कौन है? डायरेक्टर बच्चों, यह है मसाकाजू कानेको। मैंने कहा था ऐसे याद करना है कि जो रिंग वांडरिंग को जब बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला तो इसके डायरेक्टर बोले भाई मैं तो ना, मेरी फिल्म को बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला है, तो मसाकाजू मुझे काजू दे दो, काने को मतलब खाने को, मुझे काजू, काजू की बर्फी खिलाओ, काजू खिलाओ, मेरी जो फिल्म है उसे बेस्ट मूवी का अवार्ड मिल गया। यार तुम आप खिला नहीं रहे हो, हैं तुम आप, तुम आप नहीं खिला रहे हो, हैं? चलो ठीक है, आजकल हम बच्चों को बहुत शुरू से ही क्या आप बोलो, आप बोलो, है ना, आप बोलो, तुम नहीं बोलना, ऐसे सिखा देते हैं। तो मेरा एक दोस्त है बच्चों, उसका भी छोटा सा बेटा था, कई साल पहले की बात हो गई। तो अब बच्चे को क्या पता, वो कह रहा है चाचा तू कहाँ जाएगा, चाचा तू कहाँ जाएगा आज, तू कहीं जाएगा तू? तो एक साथ वो आया दौड़ के, अरे तू कह रहा है तू चाचा जैसे, तू नहीं कहते, आप बोलो। तो वो तो बच्चा तो बच्चा ठहरा, तो बोला ठीक है। अगली बार वो बोला चाचा जी आप तू कहाँ जाएगा, चाचा जी आप तू कहाँ जाएगा। तो बच्चे बहुत जल्दी सिखा देते हैं ना आजकल हम बहुत सारी चीज़ें। तो एक उम्र होती है सब सीखते हैं, मतलब बच्चे हमारे परिवार में भी बच्चे होते हैं, हम कोशिश करते हैं कि ये आज ही सब कुछ सीख जाए। ऐसे ही माँ बाप अपने बच्चों के लिए भी सोचते हैं कि ये ना आज ही जिम्मेदार हो जाए। आपको भी तो जिम्मेदार बनने में कितना टाइम लगा है, आपको भी तो जिम्मेदार बनने में बहुत टाइम लगा है ना। तो एक उम्र होती है हर चीज़ की, लेकिन फिर भी ये जो, ये जो चीज़ है ना, जैसे कहीं सिलेक्शन लेना या कुछ, इसकी भी एक उम्र ही होती है, इसकी भी एक उम्र होती है। चाहे कुछ और चीज़ों में आप थोड़े बहुत गैर जिम्मेदार चल भी जाएंगे, लेकिन जो पढ़ाई है ना वो तो पूरी जिम्मेदारी से अभी से ही करनी पड़ेगी। अगर उसे सोचोगे कि पचास साल में ही जाके जिम्मेदार होऊंगा तो फिर समस्या हो जाएगी पर, है ना, फिर ये पचास साल की उम्र में कुछ काम आने वाली नहीं है, ठीक है। चलो मसाकाजू कानेको, बहुत बढ़िया बच्चों, ठीक है। तो बेस्ट जो सूटेबल राज्य कौन सा था, सूटेबल राज्य कौन सा था, जल्दी बताओ बच्चों। सबसे ज्यादा सूटेबल राज्य उत्तर प्रदेश शूटिंग के लिए इसी में मिला था बच्चों, ठीक है। और इसमें पर्सनैलिटी ऑफ the year से सम्मानित किया गया दो लोगों को, हेमा मालिनी और बच्चों प्रसून जोशी। हेमा मालिनी और प्रसून जोशी को क्या बच्चों पर्सनैलिटी ऑफ the year से सम्मानित किया गया। और फोकस देश इस बार क्या थे, ब्रिक्स थे बच्चों, है ना। तो बावनवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव बहुत महत्वपूर्ण है, अभी चार छह महीने तक अगला आएगा भी नहीं, इसलिए इसे जरूर याद रखो। किस देश ने जूनियर विश्व हॉकी कप जीत लिया बच्चों? जूनियर हॉकी विश्व कप जीता है अर्जेंटीना ने। किसने? अर्जेंटीना ने जीता है बच्चों जूनियर हॉकी वर्ल्ड कप 2021। कहां पे हुआ था, इसलिए हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि भुवनेश्वर के कलिंगा स्टेडियम में तो फाइनल खेला गया था, यानी आयोजित कहां पे हुआ, ये भारत में आयोजित हुआ। 2021 में जूनियर हॉकी वर्ल्ड कप कहां खेला गया? भारत में खेला गया। किसने जीता? अर्जेंटीना ने जीता, जर्मनी को हराया बच्चों, और अर्जेंटीना ने जीता, जर्मनी को हराया, अर्जेंटीना ने जीता और जर्मनी को हराया। न्यूजीलैंड के कौन से बॉलर एक पारी में सारे 10 के 10 विकेट लेने वाले वर्ल्ड के तीसरे खिलाड़ी बन गए? तो एजाज पटेल हैं बच्चों, उन्होंने 10 के 10 विकेट लिए, किसके खिलाफ? भारत के खिलाफ। एक पारी में आपको पता होगा क्रिकेट में 10 लोगों को ही आउट करना होता है, 10 लोगों को आउट करना होता है, प्लेयर 11 खेलते हैं, लेकिन जब अकेला रह जाता है तब उसे खेलने का मौका नहीं मिलता है, है ना। तो अकेला खेलेगा तब उसे खेलने का मौका नहीं मिलेगा बच्चों, जो वो अकेला रह जाएगा, ठीक है। तो एजाज पटेल ने टेस्ट मैच की एक पारी में 10 विकेट लेकर इतिहास रच दिया, दुनिया के तीसरे और न्यूजीलैंड के पहले गेंदबाज वो बन गए बच्चों, ठीक है। चलो, वेतन दर सूचकांक, वेज रेट इंडेक्स, मतलब कितना जो वेज है लोगों को दीने, दी, दी जाने वाली जो मजदूरी है उसकी दर क्या रहेगी। तो उसके लिए बच्चों एक आधार वर्ष होता है जिससे तुलना की जाती है। एक बच्चों क्या होता है, एक वेज रेट के लिए बेस ईयर होता है जिससे तुलना की जाती है कि कितना बढ़ाना है कितना घटाना है। तो नई जो बच्चों ये है आ, वेतन दर सूचकांक, उसका आधार वर्ष है 2016। क्या है? 2016 उसका आधार वर्ष है बच्चों। दिसंबर 2021 में एक्वेरियन सैन्य अभ्यास किस किस के बीच हुआ, जल्दी बताओ। भारत और किस देश के बीच एक्वेरियन हुआ? ग्यारहवां, ग्यारहवां एक्वेरियन हुआ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ बच्चों, भारत और किस देश के बीच में एक्वेरियन हुआ है? बहुत बढ़िया, मालदीव, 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 मालदीव। एक भी बच्चे का गलत जवाब नहीं है, एक भी बच्चे का गलत जवाब नहीं है। बहुत बढ़िया बच्चों, मालदीव और भारत के बीच हुआ ग्यारहवां संस्करण। 2021 में डेविस कप का खिताब किसने जीता, जल्दी बताओ बच्चों। 2021 की बात कर रहा हूं, ध्यान रखना, 22 में इंडिया ने जीता है, 22 में इंडिया ने जीता है, किसको हराया? इंडोनेशिया को बच्चों, है ना।
इंडोनेशिया को हराया। और किसने जीता है? 2022 में इंडिया ने जीता है। लेकिन पिछले साल रूस ने जीता था। किसने? पिछले बार रूस ने जीता था 2021 में बच्चों, ध्यान रखना है। डेविस कप पुराना भी पूछ सकता है, खासतौर पे एसएससी, दिल्ली पुलिस, ये तो पुराना भी पूछ लेते हैं, इसलिए डेविस कप 2021 भी आपको पता होना चाहिए। और बच्चों ये भी पता होना चाहिए 22 किसने जीता है, ठीक है। हाल ही में भारत सरकार ने अनुसूचित जाति के छात्रों को बढ़िया जो गुणवत्तापूर्ण आवासीय शिक्षा, आवासीय का मतलब है रह के, वहीं रह के वो पढ़ाई करेंगे बच्चों। तो ये शिक्षा देने के लिए कौन सी योजना शुरू की है, मैं आपको एक बार और पढ़ा चुका हूं बच्चों, ठीक है, पढ़ा चुका हूं। वो क्या है? श्रेष्ठ योजना। श्रेष्ठ योजना है जिसमें इन बच्चों को पढ़ाया जाएगा और आवास देके यानी हॉस्टल की सुविधा भी दी जाएगी। और ये श्रेष्ठ योजना कौन लागू कराता है? सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री, जो मंत्रालय है सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय, उसके जो मंत्री हैं बच्चों डॉक्टर वीरेंद्र कुमार, उनके मंत्रालय की योजना है श्रेष्ठ। भारतीय नौसेना दिवस जो है आपको पता है 4 दिसंबर को बच्चों हर साल नौसेना दिवस मनाया जाता है। और इस बार की थीम क्या थी? स्वर्णिम विजय वर्ष बच्चों। स्वर्णिम विजय क्यों? क्योंकि 1971 में बांग्लादेश जो युद्ध हुआ था उस टाइम जो हमने पाकिस्तान पे विजय प्राप्त की थी, उस विजय को हो गए 2021 में कितने साल? जल्दी बताओ, 1971 से कितने साल हो गए 2021 में? इसलिए इसे स्वर्णिम विजय वर्ष कहा जाता है। किसलिए स्वर्णिम विजय वर्ष? क्योंकि 50 साल हो गए इसको बच्चों, किसको 50 साल हो गए जो हमने बांग्लादेश जो युद्ध हुआ था उस टाइम हमने क्या किया था, जो हमने बच्चों पाकिस्तान पर विजय पाई थी बच्चों, ठीक है। 4 दिसंबर 2021 को भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? National highway authority of India, जिसने अभी सबसे लंबी एक सड़क बनाई है 2022 में, है ना, सबसे लंबी 75 किलोमीटर की 5 दिन से भी कम समय में बनाई है, वही एनएचएआई है, वही एनएचएआई है, राष्ट्रीय राजमार्ग बच्चों, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण, national highway authority of India इसकी अंग्रेजी है। और बच्चों इसकी कौन? अलका उपाध्याय। कौन बच्चों? अलका उपाध्याय बनी है इसकी अध्यक्ष पिछले साल, ठीक है। चलो 4 दिसंबर 2021 को कौन सा राज्य 100% आबादी को कोरोना वैक्सीन की दूसरी डोज देने वाला देश का पहला राज्य बन गया? इस राज्य ने पहली बार दूसरी डोज दे दी किसको? पूरे देश को, पूरे अपने मतलब रहने वाले लोगों को दूसरी डोज। किन लोगों को? जिनको लग सकती है वैक्सीन, है ना। कुछ तो ऐसे होते हैं ना जिनको वैक्सीन लग ही नहीं सकती, कुछ एज ग्रुप ऐसे भी होते हैं। तो ये राज्य कौन सा बना है बच्चों दूसरी डोज देने वाला? ये बना है हिमाचल प्रदेश, ठीक है। एलपीजी युक्त धुआं मुक्त वाला ही बना है बच्चों, ठीक है, जिसे प्रेसिडेंट ने क्या दिया है? प्रेसिडेंट कॉलर अवार्ड दिया है जिस देश की, जिस राज्य की बच्चों पुलिस को, ठीक है। बीडब्ल्यूएफ बच्चों ये क्या है?
बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन, है ना, बैडमिंटन की जो विश्व की लेवल की जो संस्था है, वैश्विक लेवल की जो संस्था है, ग्लोबल लेवल की जो संस्था है, उसमें बच्चों पीवी सिंधु ने कौन सा पदक जीता? पीवी सिंधु ने उसमें एक बड़ा महत्वपूर्ण पदक जीता बच्चों, स्वर्ण पदक नहीं जीत पाई थी, जीता था उन्होंने रजत पदक। कौन सा जीता था बच्चों? रजत पदक जीता था। और पुरुष एकल जीता विक्टर एक्सेलसन ने। क्या आप जानते हो विक्टर एक्सेलसन? बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, किस देश के खिलाड़ी हैं ये? बैडमिंटन के खिलाड़ी हैं, ये तो अब आपको पता चल ही गया होगा, लेकिन ये जो हैं बच्चों किस देश के खिलाड़ी हैं, क्या आप जानते हो? क्या आप जानते हो ये किस देश के खिलाड़ी हैं? ये हैं बच्चों डेनमार्क के। ये डेनमार्क के खिलाड़ी हैं। कहाँ के? डेनमार्क के। अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस कब मनाया जाता है बच्चों? अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस मनाया जाता है सात दिसंबर को बच्चों, है ना। नागरिक उड्डयन का मतलब है जो हमारे हवाई जहाज वगैरह चलते हैं ना, किसको लेके? जो हमारे सिटीजन्स वाले हवाई जहाज है, एक तो हो गए सेना वाले, ठीक है। तो अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस जो है बच्चों मनाया जाता है सात दिसंबर को। कब? सात दिसंबर को मनाया जाता है। विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है बच्चों? तो ये दो दिसंबर को दोबारा आ गया है क्वेश्चन, ठीक है। कंप्यूटर साक्षरता दिवस जो है दो को बच्चों, किसको? दो दिसंबर को मनाया जाता है। दूरदर्शन केंद्र के अर्थ स्टेशन का उद्घाटन किस राज्य में किया गया बच्चों? दूरदर्शन जो केंद्र है उसका एक अर्थ स्टेशन बनाया गया है अभी उत्तर प्रदेश में, गोरखपुर में। कहां बच्चों? गोरखपुर में। उत्तर प्रदेश के लिए स्पेशल सवाल वैसे भी है, उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में बच्चों कौन सा दूरदर्शन केंद्र का अर्थ स्टेशन बना है? और दूसरा है उत्तर प्रदेश का, क्या है? उत्तर प्रदेश का ये दूसरा है बच्चों। किस शहर ने पहली बार भारत और रूस के बीच में टू प्लस टू डायलॉग की मेजबानी की? टू प्लस टू डायलॉग हुआ बच्चों भारत और किसके बीच में? रूस के बीच में। आपको पता है टू प्लस टू डायलॉग होता है वो वो संवाद जिसमें एक देश के रक्षा मंत्री और विदेश मंत्री दूसरे बच्चों दूसरे देश के रक्षा मंत्री और विदेश मंत्री के साथ संवाद करते हैं, यानी दो दो मंत्री स्तरीय सम्मेलन है, दो दो मंत्री एक साथ बैठक करते हैं बच्चों, ठीक है। तो ये जो है भारत ने रूस के साथ किया, रूस के अलावा क्वाड कंट्रीज के साथ होता है, क्वाड देशों के साथ भी होता है। तो नई दिल्ली में हुआ था बच्चों रूस और भारत के बीच में, है ना। रूस और भारत के बीच में पहला जो हुआ था वो नई दिल्ली में हुआ था, और क्वाड के अलावा रूस ही एकमात्र देश है जिसके साथ हम टू प्लस टू डायलॉग में हिस्सा लेते हैं बच्चों, ठीक है। रूस ही है क्वाड के अलावा एकमात्र देश जिसके साथ हम टू प्लस टू डायलॉग में हिस्सा लेते हैं, ठीक है। चलो, तो दिसंबर 2021 में जर्मनी के नए चांसलर बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि काफी सालों से एंजेला मर्केल चली आ रही थी, एंजेला मर्केल चली आ रही थी, तो ये बने हैं ओलाफ शोल्ज, ठीक है। जर्मनी के नए चांसलर बने हैं बच्चों ओलाफ शोल्ज, ठीक है। चलो, आरबीआई की एक रिपोर्ट के अनुसार कौन सा राज्य देश का सबसे बड़ा विनिर्माण हब यानी मैन्युफैक्चरिंग हब, जहां सबसे ज्यादा निर्माण होता है चीजों का, वो बन गया है बच्चों, वो बन गया है गुजरात। कौन बन गया है? गुजरात बन गया है। भारत के किस पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त को International Institute for Democracy and Electoral Assistance के सलाहकार बोर्ड में शामिल किया गया है। सुनील अरोड़ा को शामिल किया गया है। किसको? सुनील अरोड़ा को शामिल किया गया है। अरब देशों को फूड एक्सपोर्ट यानी खाने पीने के सामान निर्यात के मामले में साल 2020 में कौन सा देश पहले स्थान पर पहुंच गया? कौन सा देश पहुंचा है बच्चों पहले स्थान पे? कौन सा देश 2020 में भारत ने अरब देशों को सबसे ज्यादा खाने पीने की चीजें एक्सपोर्ट की? क्या की बच्चों? अरब देशों को सबसे ज्यादा खाने पीने की चीजें जो एक्सपोर्ट की हैं वो भारत ने पहुंची और 15 साल में पहली बार भारत इस मुकाम पे पहुंचा बच्चों, पहली बार 15 साल में। छप्पनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार बच्चों, है ना, नीलमणि फूकन, है ना भाई, नीलमणि फूकन, फूंक मार मार के अगर ज्यादा फूंक मारोगे, मान लो आग जला रहे हो भुट्टे छानने के लिए, क्या भुट्टा जो है उसे भूनने के लिए बच्चों आग जला रहे हो, बार बार फूंक मार ली तो क्या होगा, सीना ना एक तरह से बहुत तेज तेज सांस चलेगा और सीना फूल के हो जाएगा छप्पन इंच का। क्या हो जाएगा बच्चों? छप्पन इंच का हो जाएगा सीना, है ना, यानी जो कहते हैं ना छप्पन इंच का, ऐसा हो जाएगा अगर ज्यादा फूंक मारोगे बच्चों, ठीक है, फूंक। लेकिन एक बार आग जल गई ना और भुट्टा भून लिया ताजा ताजा, है ना, खेत का ताजा ताजा भुट्टा, तो भाई फिर मौज आ जाएगी, बिल्कुल क्या आ जाएगी, फिर आ जाएगी मौज, ठीक है। चलो, तो ये जो छप्पनवा है वो नीलमणि फूकन को मिला है, सत्तावनवा मिला है दामोदर मौजो को। कौन सा? सत्तावनवा मिला है बच्चों दामोदर मौजो को, ठीक है, सत्तावन मिला है दामोदर मौजो को, ठीक है बच्चों। चलो अगला क्वेश्चन है हमारा, प्रख्यात असमिया कवि नीलमणि फूकन जूनियर ने 2020 के लिए छप्पनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार जीता है बच्चों, ठीक है। चलो सत्तावनवां वो आठवीं अनुसूची की भाषाओं के साथ अंग्रेजी के लिए दिया जाता है। किन भाषाओं के लिए दिया जाता है? आठवीं अनुसूची में हमारी में 22 भाषाएं हैं ना, और साथ में अंग्रेजी के लिए भी दिया जाता है। कितनी राशि है ज्ञानपीठ पुरस्कार में? बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। 11 लाख की राशि दी जाती है ज्ञानपीठ पुरस्कार में। सर्वोच्च सम्मान माना जाता है साहित्य के क्षेत्र का, अगर भारत की बात करें बच्चों, ठीक है, भारत की बात करें तो साहित्य के क्षेत्र में सर्वोच्च सम्मान ये माना जाता है। पहला किसको दिया गया था? 1965 में शुरुआत की गई थी, जी शंकर कुरूप को दिया गया था, मलयालम भाषा के लिए दिया गया था। तीन अलग अलग स्टैटिक के सवाल बनते हैं। पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार कब दिया गया? 1965 में। पहला किसे दिया गया? जी शंकर कुरूप को। पहला किस भाषा के लिए दिया गया? मलयालम भाषा के लिए दिया गया। किसके लिए? मलयालम भाषा के लिए। पहली बार अंग्रेजी के लिए अमिताभ घोष को मिला। किसको? अमिताभ घोष को। 2018 से पहले किसी को भी अंग्रेजी भाषा के लिए नहीं मिला था बच्चों, ठीक है। 2018 में अमिताभ घोष को मिला और पहली बार हिंदी के लिए सुमित्रा नंदन पंत 1968 में। किसमें? 1968 में पहली बार हिंदी के लिए सुमित्रा नंदन पंत। ये सवाल लास्ट ईयर ही पूछा गया एसएससी के एग्जाम में। कौन से एग्जाम में ये तो मुझे याद नहीं है, इसीलिए इसे स्पेसिफिक मैंने रखा है कि अब हिंदी के लिए किस साल दिया गया, ये वाला सवाल पूछ लिया उन्होंने, हिंदी के लिए किस साल, तो ये उन्नीस सौ अड़सठ में। फोर्ब्स जो है बच्चों, फोर्ब्स एक पत्रिका है कहाँ की? अमेरिका की। तो उसने दुनिया की सौ सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची बनाई है और वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन उसमें कौन से नंबर पे हैं? तो ये हैं बच्चों सैंतीसवें नंबर पे। भारत की सौ में से कुल कितनी महिलाएँ बच्चों? सौ में से भारत की तीन महिलाएँ हैं। कितनी? तीन हैं। पहले नंबर पे तो निर्मला सीतारमन ही हो गई, दूसरा रोशनी नडार है बच्चों, एचसीएल एक कंपनी है, उसकी चेयरपर्सन है रोशनी नडार। और एक है बच्चों नायका, नायका, नायका एक कंपनी है बच्चों, फैशन वाली कंपनी है, आपको बड़े-बड़े मॉल में इसकी स्टॉल मिल जाएँगी, इसकी दुकान मिल जाएँगी। तो बच्चों नायका है फाल्गुनी नायर, इनको यानी तीन लोगों को दिया गया है। तो इसमें जो सौ सबसे शक्तिशाली महिलाएँ हैं ना फोर्ब्स की, उसमें पहले नंबर पे कौन है? पहले नंबर पे है मैकेंजी स्कॉट, बहुत महत्वपूर्ण है, जेफ बेजोस की पूर्व पत्नी। जेफ बेजोस कौन सी कंपनी है इनकी? जेफ बेजोस की कौन सी कंपनी है बच्चों? अमेजॉन। तो इनका तलाक हो गया था और तलाक हुआ था बहुत महँगा, उसमें बहुत सारे पैसे जेफ बेजोस ने इनको दिए, इतने पैसे दिए कि पहले नंबर पे आ गई फोर्ब्स की पत्रिका में सबसे शक्तिशाली महिलाओं में बच्चों, ठीक है। तो ये चारों चीजें आपको याद रखनी है। भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ जो फिक्की है उसके नए अध्यक्ष कौन है? जल्दी से बताओ बच्चों, जल्दी बताओ फिक्की के नए अध्यक्ष। संजीव मेहता, बहुत बढ़िया। कौन से बच्चों? संजीव मेहता। अब तक के क्वेश्चन में आपके कितने लगभग ठीक हुए हैं? जिन्हें लगता है दिसंबर में जिन्होंने क्लास ली थी और अभी भी उन्हें याद है बिना बीच में कोई खास रिवीजन किए, यानी बच्चों जिन्हें लगभग क्लास में याद हुआ है वो एक बार क्लास को लाइक और शेयर करेंगे। वो बच्चे तो कर सकते हैं जिन्होंने ये देख लिया है करके कि हाँ भाई मुझे इस क्लास से फायदा हुआ है, वो बच्चे तो कम से कम क्लास को लाइक और शेयर कर सकते हैं बच्चों, हैं। तो जल्दी से करेंगे, फिर हम आगे बढ़ते हैं, फिर हम आगे बढ़ते हैं बच्चों। चलो संजीव मेहता हो गए फिक्की के। दूरसंचार विभाग है जो बच्चों हमारा, जो डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन डीओटी जिसे बोलते हैं, डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन, उसने कहा है कि सभी मोबाइल कंपनियों से कहा है कि एक आदमी को अधिकतम कितनी सिम दे सकते हो आप। उसने एक क्या बनाई है बच्चों, लिमिट बनाई है कि एक आदमी को अधिकतम नौ सिम दे सकते हो, लेकिन अगर जम्मू कश्मीर का आदमी है या नॉर्थ ईस्ट के जो हमारे राज्य हैं, उत्तर पूर्व के जो राज्य हैं, अगर उनको देना है तो उनको केवल छह ही दे सकते हो। सिक्योरिटी रीजंस को ध्यान में रखते हुए उनके लिए बोला है कि उन्हें केवल छह ही दी जा सकती हैं बच्चों, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मानव अधिकार दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? दस दिसंबर को मानव अधिकार दिवस मनाया जाता है। कब? दस दिसंबर को मानव अधिकार दिवस मनाया जाता है बच्चों, ठीक है। बच्चों थीम क्या थी इस बार? असमानताओं को कम करना और मानव अधिकारी अधिकारों को आगे बढ़ाना।
असमानता, मानव अधिकार हनन का मतलब ये है कि कहीं ना कहीं किसी को हमने क्या माना है, समान नहीं माना अपने, हमने किसी को समान नहीं माना, कम माना है। जिसको हम कम मानते हैं उसी के तो मानव अधिकारों का हम हनन करते हैं बच्चों। तो इसलिए रिड्यूसिंग इनइक्वालिटीज का मतलब ये है एडवांसिंग ह्यूमन राइट्स। ये अपने आप ही हो जाएगा अगर हम बच्चों असमानताओं को कम करेंगे तो मानव अधिकार अपने आप ही आगे बढ़ जाएंगे बच्चों, ठीक है। मानव अधिकार जो आयोग है उसका गठन हुआ था उन्नीस सौ तिरानवे को। अगली बार यह भी पूछेगा कि कौन सी कौन सी संस्था को तीस साल हो गए हैं, अगले साल ही सवाल बन जाएगा कौन सी संस्था को तीस साल हो गए हैं, ठीक है बच्चों। हाल ही में किसने मिस यूनिवर्स का खिताब जीता है, बहुत महत्वपूर्ण सवाल है क्योंकि हमने जीता इक्कीस साल बाद। पंजाब की चंडीगढ़ की हैं हरनाज कौर संधू और उन्होंने इक्कीस साल बाद जीता है। आज तक कितनी महिलाओं ने जीता है बच्चों मिस यूनिवर्स का भारत की तरफ से खिताब? तीन महिलाओं ने मिस यूनिवर्स का खिताब आज तक जीता है बच्चों। और उन तीन में कौन है? उन्नीस सौ चौरानवे में सुष्मिता सेन, सबसे पहले सुष्मिता सेन ने जीता। दूसरे नंबर पे बच्चों दो हज़ार में लारा दत्ता ने जीता और फिर दो हज़ार इक्कीस में हरनाज कौर संधू ने जीता। किसने जीता? हरनाज कौर संधू ने जीता। तो कितनी महिलाएं हुई टोटल? तीन ही महिलाएं आज तक की हुई हैं बच्चों। कितनी? तीन हुई हैं। चलो आ, भारत की तरफ से जिन्होंने जीता है। दो हज़ार इक्कीस में भारत में गूगल में सबसे ज्यादा किसको सर्च किया गया? जरा लगाओ आइडिया, लगाओ आइडिया। तीनों ही अपने अपने क्षेत्र के धुरंधर हैं आपके ऑप्शन में, तीनों ही धुरंधर हैं बच्चों। तो किसे सबसे अधिक खोजा गया? कौन बच्चों? मैं देखता हूं कॉमन सेंस कितना काम करता है आपका, क्योंकि ये सवाल जो है कॉमन सेंस का है। बहुत बढ़िया बच्चों, देखो नरेंद्र मोदी जो हैं, कब ज्यादा खोजा जाएगा आदमी गूगल में? कब? जब वो एक साथ से उभर के आए, है ना, उसके बारे में ज्यादा लोग जानते ना हो। गूगल में आप कौन सी चीजें देखते हो जो आपको नहीं पता है? तो जिन लोगों के बारे में नरेंद्र मोदी जो है हमारे प्रधानमंत्री, उनको सब अच्छी तरह से जानते ही हैं। विराट कोहली बहुत दिनों से एक बड़े स्टार क्रिकेटर के रूप में खुद को स्थापित कर चुके हैं, तो उन्हें भी सब जानते ही हैं बच्चों। नीरज चोपड़ा एक साथ सुर्खियों में आए, है ना। इससे पहले नीरज चोपड़ा को खास ज्यादा लोग जानते नहीं थे, इतना नहीं जानते थे, इसी वजह से खेल रत्न पुरस्कार भी उन्हें पिछले साल ही दिया। खेल रत्न अगर उन्होंने पहले ही अपना कुछ नाम बहुत ज्यादा कर दिया होता तो खेल रत्न पुरस्कार भी उनको पहले ही मिल जाता बच्चों। मिल जाता नहीं मिल जाता? जल्दी बताओ, मिल जाता या नहीं मिल जाता? बिल्कुल मिल जाता, लेकिन नहीं हुआ ऐसा। तो इसका मतलब है बच्चों ये जो है सबसे अधिक खोजे जाने वाले व्यक्तित्व कौन है? वो है कौन बच्चों? नीरज चोपड़ा, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय वास्तुकार ने Royal Institute of British Architects इसके द्वारा दिया जाने वाला रॉयल गोल्ड मेडल दो हज़ार बाईस जीता? रॉयल गोल्ड मेडल दो हज़ार बाईस किस क्षेत्र में दिया जाता है? आर्किटेक्चर के क्षेत्र में, यानी वास्तुकला के क्षेत्र में, यानी जो हम कोई बिल्डिंग वगैरह बना रहे हैं, कुछ बना रहे हैं, उस क्षेत्र में बाल कृष्ण दोषी को। किसको?
कितने बजे से? थंबनेल लगा दो। तो बच्चों ये जो है आज आपको पता ही होगा बारह तारीख है और सुबह दस बजे ट्रिगोनोमेट्री जो Delhi Delhi police head constable के लिए तैयारी कर रहे हैं ना, स्पेशली बच्चे दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल के लिए, उनके लिए 12 जून यानी आज 10 बजे से राहुल सर क्लास लेके आ रहे हैं। बच्चों बताने की जरूरत नहीं है कि एक क्लास में ही उसका तिया पांचा कर ही देंगे बिल्कुल पूरी तरह से, ठीक है। और मैथ बच्चों बहुत ही बढ़िया पढ़ाते हैं, मुझे अब कोई कंपटीशन नहीं देना है, लेकिन जब मन करता है राहुल सर को पढ़ाते हुए देखना ही अपने आप में एक ना बड़ा सुखद है, मतलब बहुत ही बढ़िया पढ़ाते हैं। तो जिस तरह से उनका बोलना चालना सब चीज़ है उसे देख के मतलब आनंद आता है पढ़ने में। तो बच्चों जो भी दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल या कोई और भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें ट्रिगोनोमेट्री आता है बच्चों, वो जरूर लेंगे क्लास को, ठीक है। मेरी ये सलाह है और मुझे पता है कि मेरी सलाह आप लोग मान लेते हो, चाहे ये मान लो कि गुरुजी अब उम्र में आप काफ़ी बड़े हो रहे हो, पैंतीस छत्तीस साल के, तो आपसे आपकी सलाह माननी पड़ती है, ठीक है। चलो तो ये हो गया बच्चों, ये है रॉयल गोल्ड मेडल जीता है बालकृष्ण दोषी ने। और प्रित्जर पुरस्कार जो सबसे बड़ा पुरस्कार है, जो सबसे बड़ा पुरस्कार है वास्तुकला के क्षेत्र का, वो भी जीतने वाले भारत के पहले व्यक्ति कौन थे? बालकृष्ण दोषी थे। कौन थे बच्चों? बालकृष्ण दोषी थे बच्चों, ठीक है। चलो, हाल ही में किस राज्य के हैदरपुर वेटलैंड को अंतर्राष्ट्रीय महत्व का रामसर स्थल का दर्जा दिया गया? पिछले साल हैदरपुर एक वेटलैंड है, उसे बच्चों रामसर साइट के तौर पर घोषित किया गया। अब तो 49 हो रही है रामसर साइट, कितनी हो रही है? 49। सबसे ज्यादा 10 कहां पे हो रही है बच्चों? उत्तर प्रदेश में हो रही है। तो उत्तर प्रदेश का ही था ये जो हैदरपुर वेटलैंड है, उत्तर प्रदेश का ही था, इसे बच्चों शामिल किया गया पिछले साल, ठीक है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश की किस नहर परियोजना का उद्घाटन किया? तो उत्तर प्रदेश में सरयू नहर परियोजना। आपसे पूछे जाने की उम्मीद ज्यादा यह है, सरयू नहर परियोजना का संबंध किस प्रदेश से है? उत्तर प्रदेश से है बच्चों। किससे है? उत्तर प्रदेश से है। मुख्य नहर की लंबाई 318 किलोमीटर, जो लिंक करके एक परियोजना बनी बनाई जाएगी, एक बच्चों जो एक कैनल प्रोजेक्ट बनाया जाएगा पूरा, उसकी छियासठ सौ किलोमीटर के करीब लंबाई रहेगी। और उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी नहर परियोजना सरयू बच्चों, ठीक है, उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी नहर परियोजना कौन सी रहेगी? सरयू रहेगी। किस देश की सरकार 100% पेपरलेस, यानी दुनिया की पहली सरकार बन गई जो पूरी तरह से पेपरलेस है? तो दुबई की संयुक्त अरब अमीरात, दुबई संयुक्त अरब अमीरात बच्चों, ठीक है। टाइम मैगजीन जो है एक, उसने बच्चों time person of the year 2021 का खिताब किसको दिया? Time person of the year 2021 का दिया गया एलन मस्क को। और 20 में दो लोगों को दिया गया था, अमेरिका के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति। अमेरिका के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति को 20 में बच्चों दिया गया था, ठीक है। चलो अब हो गई पहली kid of the year. Time magazine ने 2020 में किड ऑफ द ईयर का अवार्ड भी दिया पहली बार किसी को, और वो दिया भारत की गीतांजलि राव को। किसको?
गीतांजलि राव को। राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस बच्चों चौदह दिसंबर को, है ना? चौदह दिसंबर को पूरे भारत में राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस, नाम से ही क्लियर है, ऊर्जा को जो बचाना है उसके बारे में जन जागरूकता फैलाने के लिए ये दिवस मनाया जाता है बच्चों, ठीक है। टाइम पत्रिका ने अमेरिका की किस जिम्नास्ट को, टाइम पत्रिका ने बोला है किस जिम्नास्ट को बेस्ट एथलीट पुरस्कार 2021, 2021 की सर्वश्रेष्ठ एथलीट पुरस्कार का अवार्ड किसका, टाइम मैगजीन का किसे दिया गया है बच्चों, किसे दिया गया है जल्दी बताओ। सिमोन बाइल्स को। किसको? सिमोन बाइल्स एथलीट हैं जिनके ओलंपिक, ओलंपिक में ही सात बार बच्चों, कितने? सात पदक हैं। कितने? सात पदक हैं। भारतीय खेल पत्रकार महासंघ, देखो बच्चों जो खेल पत्रकार, एक तो हो गए नॉर्मल पत्रकार, एक है जिनका संबंध किससे, खेल से है। तो खेल पत्रकार महासंघ जो है उसने बच्चों अपना एस जे एफ आई पुरस्कार, यानी एस जे एफ आई पुरस्कार से किसे सम्मानित करने की घोषणा की, यानी किसे दिया ये पुरस्कार उन्होंने? सुनील गावस्कर को दिया। किसको? सुनील गावस्कर को दिया बच्चों, ठीक है। और इन्होंने और भी पुरस्कार दिए। जो खेल महासंघ है उसने एक सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी घोषित किया नीरज चोपड़ा को, महिला खिलाड़ी घोषित किया मीराबाई चानू को, बेस्ट टीम भी घोषित किया ओलंपिक में कांस्य पदक जीतने वाली जो हमारी पुरुषों की हॉकी टीम थी। पुरुषों की हॉकी टीम ने 41 साल बाद कोई पदक जीता था, आपको पता ही है 1980 में हमने स्वर्ण पदक जीता था हॉकी में, उसके बाद सीधा हम 2021 में जीते हैं। कितने में? 2021 में जीते हैं कांस्य पदक, ठीक है। चलो अगला सवाल, हाल ही में किस राज्य में पहला ड्रोन मेला आयोजित किया गया? पहला ड्रोन मेला जल्दी से मुझे कमेंट करके बताओ बच्चों, पहला ड्रोन मेला जल्दी बताओ बच्चों। एमपी ग्वालियर, बहुत बढ़िया, एमपी ग्वालियर, एमपी ग्वालियर है ना, पहला ड्रोन मेला एमपी में ग्वालियर में। चलो अगला, हाल ही में किस राज्य में पारंपरिक भैंस दौड़ कंबाला, कंबाला में क्या होता है, भैंस दौड़ होती है बच्चों, 2021 का आयोजन किया गया। दिसंबर में ये कंबाला का आयोजन किया गया बच्चों। जैसे जल्लीकट्टू कहाँ होता है बच्चों, तमिलनाडु में, है ना। इसी तरह से कंबाला ओणम कहाँ होता है, केरल में होता है बच्चों। कंबाला कहाँ होता है, कर्नाटका में होता है। कहाँ पे? कर्नाटका में कंबाला का आयोजन हुआ था बच्चों। फ्रांस की एक दिग्गज कंपनी है शनेल, शनेल कंपनी है फ्रांस, फ्रांस में बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां हैं बच्चों, ठीक है। तो फ्रांस की जो कंपनियां हैं ना, खासतौर पे फैशन की ब्रांड और फैशन के अलावा बच्चों ये जैसे डियो वगैरह होते हैं, इतने महंगे होते हैं कि बहुत आसानी से खरीद भी नहीं सकते, है ना, बहुत महंगे होते हैं बच्चों। तो पिछले साल पाकिस्तान ने बैन लगा दिया था, पाकिस्तान ने कि हम फ्रांस का कोई प्रोडक्ट नहीं खरीदेंगे। वैसे तो फ्रांस के प्रोडक्ट पे पाकिस्तान में वैसे भी बैन है, क्योंकि पाकिस्तान के ज्यादातर लोगों की जेब अलाउ ही नहीं करती है, तो बैन ही हो जाएगा ना। अब मैं कहने लगूं कि भाई मैं तो हवाई जहाज नहीं खरीदूंगा, मैं बैन लगाता हूं, मैं पाकिस्तान का हवाई जहाज नहीं खरीदूंगा। अरे भाई हवाई जहाज तो मुझे खिलौने वाले खरीदने में भी पैसे बहुत खर्च होते हैं, वही नहीं लिया जाएगा तो फिर पाकिस्तान का कहाँ से लूंगा, ठीक है। मैं कहूँ मैं चीन से कोई भी हवाई जहाज अब नहीं मंगाऊंगा, अरे भाई हवाई जहाज मंगाने की मेरी औकात तो होनी चाहिए ना, तभी तो हवाई जहाज मैं ये कह सकता हूं। तो पाकिस्तान ने लगा दिया, हालांकि उनकी नहीं थी वो कि वो बच्चों <laughs> वहां फ्रांस के प्रोडक्ट को अफोर्ड कर सकें। तो लीना नायर कौन है? लीना नायर जो है बच्चों, उन्हें बनाया गया, ठीक है। उन्हें शनेल ने अपना नया सीईओ नियुक्त किया। किसने? शनेल ने अपना सीईओ नियुक्त किया बच्चों। हाल ही में खबरों में रही Manohari gold tea. Manohari gold tea जो है बच्चों, उसका संबंध किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश से है? मनोहरी गोल्ड टी जो है बच्चों, ये क्या हुआ, ये जैसे एक नीलामी हुई, बहुत अच्छे लेवल की टी होती है, तो वहां ये एक लाख रुपए में बिकी एक किलो, एक लाख रुपए में बच्चों, ठीक है, एक लाख रुपए में एक किलो बिकी बच्चों, ठीक है। चलो तो अब आप देख लो असम की है, कहाँ की है, कितनी सस्ती चाय है असम की है। हम जैसे लोगों को अगर ऐसी चाय पीनी है बच्चों तो फिर क्या करना पड़ेगा? हम जैसे लोगों को अगर ऐसी चाय पीनी है तो एक किडनी से जीवन बिताना पड़ेगा, है ना। कितने से? पुलकित कह रहा है सर एक किडनी से जीवन बिताओगे फिर आप अगर ऐसी चाय के सपने देखोगे, ठीक है। चलो तो ये हो गया बच्चों, हाल ही में किस देश की सरकार ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपने देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान नगदम पेलजी खेरलो से सम्मानित किया? नगदम पेलजी खेरलो कहाँ का सम्मान है बच्चों? नगदम पेली बच्चों, नगदम पेलजी खेरलो कहाँ का सर्वोच्च सम्मान है? पहले तो ये आपको पता होना चाहिए, भूटान का है। और किसे दिया गया है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इससे सम्मानित किया गया पिछले साल बच्चों, ठीक है। किस भारतीय शूटर को 2021 पैरालंपिक पुरस्कारों में 2021 के पैरालंपिक पुरस्कार दिए गए तो सर्वश्रेष्ठ महिला पदार्पण, यानी ऐसी महिला जो पहली बार खेली हो, पदार्पण का मतलब है पहली बार खेलने वाली, ऐसी महिलाएं जो पहली बार खेली थी उनमें बेस्ट महिला किसे चुना गया है, यानी बेस्ट फीमेल डेब्यूटेंट बोल सकते हो। बेस्ट फीमेल डेब्यूटेंट का पुरस्कार किसको मिला था? ये मिला था अवनी लेखरा को, है ना, क्योंकि पहले ही उसमें पहली बार पैरालंपिक में हिस्सा लिया और दो दो पदक, कितने बच्चों? दो दो पदक जीते, एक कांस्य पदक और एक जीता स्वर्ण पदक, ठीक है। चलो पैरालंपिक में स्वर्ण जीतने वाली पहली महिला अवनी लेखरा है। कौन है? अवनी लेखरा है पैरालंपिक में स्वर्ण जीतने वाली। भारत में विजय दिवस कब मनाया जाता है बच्चों? विजय दिवस हर बार हमारे यहां मनाया जाता है 16 दिसंबर को। क्यों 16 दिसंबर को बच्चों मनाया जाता है? क्योंकि 1971 में युद्ध जो हुआ था भारत की विजय का प्रतीक ये है। ये जो दिसंबर में मनाया जाने वाला विजय दिवस है बच्चों, 1971 के युद्ध में जो हमने जो बच्चों पाकिस्तानी फौज को बुरी तरह से हराया था, उस ये उसका वाला है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा एयरपोर्ट जल्द ही देश का चार रनवे वाला पहला एयरपोर्ट बन जाएगा? चार रनवे जिसमें है ना, जिसमें चार टर्मिनल होंगे। अभी जो है तीन टर्मिनल हैं नई दिल्ली में बच्चों, है ना। टी थ्री भी आपने सुना होगा कई बार, टी थ्री। तो अभी तीन टर्मिनल हैं। टी थ्री का मतलब टर्मिनल थ्री, टी वन मतलब टर्मिनल वन, टी टू मतलब टर्मिनल टू, यानी चार जो वो है टर्मिनल बन जाएंगे और वो पहला बन जाएगा कौन सा बच्चों? ये इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट। इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट जो है बन जाएगा बच्चों कहां पे?
नई दिल्ली में है, ठीक है। छत्रपति शिवाजी महाराज के नाम से एयरपोर्ट कहां पे है? मुंबई में है बच्चों। कहां पे है? मुंबई में है, ठीक है। बिरसा मुंडा जी के नाम से कहां पे है? रांची में, ठीक है। बिरसा मुंडा अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट है रांची में। और बच्चों नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट है कहां? कलकत्ता में। कहां बच्चों? कलकत्ता में। कौन सा जोड़ा सही नहीं है? राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष इकबाल सिंह लालपुरा हैं, बिल्कुल ठीक है बच्चों। अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष विजय सांपला हैं, बिल्कुल ठीक है। अनुसूचित जनजाति आयोग के हर्ष चौहान हैं, ये भी ठीक है। और बच्चों पिछड़ा वर्ग आयोग के भगवान लाल साहनी हैं। कौन है बच्चों? भगवान लाल साहनी। ये चारों के चारों ठीक हैं। क्या है? चारों के चारों ठीक है बच्चों। हाल ही में जो 2021 में किसको मोटर स्पोर्ट की सेवाओं के लिए नाइटहुड की उपाधि से सम्मानित किया गया? मोटर स्पोर्ट यानी जो फॉर्मूला वन का है ना, फॉर्मूला वन की रेसिंग में जिनका जो योगदान रहा है उस खेल को बढ़ावा देने में, उसके लिए नाइटहुड जो है बच्चों ब्रिटेन में दिया जाता है नाइटहुड का पुरस्कार। और फिर उस आदमी को सर बोलने लगते हैं। क्या बोल सकते हैं? सर बोल सकते हैं बच्चों, ठीक है। तो वो है कौन? Lewis Hamilton. Lewis Hamilton को क्या दिया गया? नाइटहुड की उपाधि से सम्मानित किया गया। लुइस हैमिल्टन ब्रिटेन के ही हैं। कहाँ के हैं बच्चों? ब्रिटेन के हैं लुइस हैमिल्टन। तो सात बार के वर्ल्ड चैंपियन हैं, ठीक है। सात बार के वर्ल्ड चैंपियन है लुइस हैमिल्टन और सौ फॉर्मूला वन रेस जीतने वाले पहले खिलाड़ी हैं, ठीक है। पहले खिलाड़ी जिन्होंने सौ फॉर्मूला वन रेस जीती हैं वो कौन है बच्चों? लुइस हैमिल्टन है। तो ये सारी की सारी चीजें उनसे संबंधित हैं, ये आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने किसे राज्य का ब्रांड एम्बेसडर बनाने की घोषणा की है? देखो बच्चों, अक्षय कुमार को भी उन्होंने ब्रांड एम्बेसडर बनाया, अक्षय कुमार। लेकिन अब इन ऑप्शन में तो कहीं भी अक्षय कुमार है नहीं, इनमें तो कहीं भी अक्षय कुमार है ही नहीं बच्चों। तो इनमें से कौन है? इनमें है ऋषभ पंत। कौन? ऋषभ पंत है बच्चों, इनमें से है ऋषभ पंत, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में गोवा मुक्ति दिवस कब मनाया गया बच्चों? 19 दिसंबर को गोवा मुक्ति दिवस मनाया गया बच्चों। 1961 में गोवा को हमने आजाद करवाया, किससे? पुर्तगालियों से। लगभग पुर्तगालियों ने कितने साल गोवा पर शासन किया बच्चों? 450 साल लगभग उन्होंने शासन किया। 19 दिसंबर को गोवा मुक्ति दिवस मनाया जाता है। 1961 में आजाद कराया, तो इकसठ से 2021 तक पूरे हो गए थे कितने? 60 साल। इस साल हो जाएंगे इकसठ साल, है ना, इस साल दिसंबर में हो जाएंगे इकसठ साल बच्चों। हाल ही में कौन बैडमिंटन वर्ल्ड बच्चों फेडरेशन विश्व चैंपियनशिप में, बैडमिंटन की जो विश्व चैंपियनशिप हुई उसमें बच्चों रजत पदक जीतने वाले पहले भारतीय पुरुष खिलाड़ी, पहली बार किसी भारतीय पुरुष बैडमिंटन खिलाड़ी ने यह मुकाम हासिल किया है, रजत पदक जीता उन्होंने। क्या जीता बच्चों? रजत पदक जीता। पूरे आज तक के इतिहास में कभी विश्व चैंपियनशिप में रजत पदक हमारा नहीं था। किदाम्बी श्रीकांत हैं। <coughs> कौन है?
किदाम्बी श्रीकांत हैं बच्चों, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है, 15 दिसंबर 2021 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने लड़कियों की शादी की उम्र जो 18 से बढ़ाकर कितने वर्ष करने का क्या किया है बच्चों, एक कानून बनाने के लिए क्या किया, सिफारिश की है। 18 से बढ़ाकर कितनी कर जाएगी उम्र, कितनी कर दी जाएगी, 21 साल कर दी जाएगी। कितनी बच्चों, 21 साल कर दी जाएगी, ठीक है। तो बहुत सारी लड़कियां जिन्हें ये डर था 18 साल 19 साल के होते ही कि अभी मुझे तो 2 साल भी भर्ती नहीं देखने देंगे घर वाले। घर वालों की क्या चलती है, लड़कियों पे ही तो चलती है, तेरी शादी कर देंगे, तू पढ़ाई नहीं करती तेरी शादी कर देंगे, अब तेरा 2 बार नंबर, मतलब लड़का चाहे ना 5 साल तक कुछ ना करे, 5 साल तक एसएससी की किताबों को लेके बैठा रहे लड़का, लड़के को नहीं कहेंगे लेकिन लड़की से सब कह देते हैं, अगर उसने एक डेढ़ साल में, एक साल है तेरे पास, कर ले तो कर ले, नहीं तो मत करियो। अरे भाई लड़के की तरह उसे भी 2-3 साल का टाइम दो, ठीक है, उससे भी दो। जब आपका इंटेलिजेंट बेटा जो है वो नहीं कर पा रहा है 5 साल में, तो लड़की को 1 साल दे के आप क्या करवा लोगे, ठीक है। <laughs> चलो चलो बच्चों अगला क्वेश्चन है, हाल ही में यूनेस्को ने किस देश के पारंपरिक सूप जोमो सूप को अमूर्त सांस्कृतिक विरासत बच्चों इसकी सूची में शामिल किया? तो ये हैती का है। कहां का है? हैती का है। सिंपल ऐसे ही क्वेश्चन आएगा। किस राज्य ने खेल नर्सरी योजना शुरू की है बच्चों? खेल नर्सरी, नर्सरी का मतलब क्या है? जिसमें उगाया जाए किसी को। जब नर्सरी क्लास होती है ना, इसका मतलब इसमें शिक्षा के गुण विकसित किए जाएंगे बच्चे को, ठीक है, बच्चे के अंदर। तो खेल नर्सरी को बच्चों शुरू किया है किसने? हरियाणा ने। किसने शुरू किया है? हरियाणा ने शुरू किया है। निम्न में से कौन सा क्रिकेट खिलाड़ी अपने टेस्ट कैरियर में 100 बार not out रहने वाला दुनिया का पहला खिलाड़ी बन गया बच्चों टेस्ट मैच में? तो सबसे पहले तो आपको एक बात याद रखनी पड़ेगी कि जो सबसे लास्ट में आएगा वो ही रह सकता है इसमें, क्योंकि शुरू में आके तो टेस्ट मैच में आदमी आउट हो ही जाता है। सबसे लास्ट में कौन आते हैं? बॉलर। तो बॉलर कौन है इनमें से? जेम्स एंडरसन। इंग्लैंड के जेम्स एंडरसन जो हैं टेस्ट मैच में 100 बार not out रहने वाले दुनिया के पहले खिलाड़ी बन गए। कौन बन गए? पहले खिलाड़ी बन गए। और टेस्ट मैचों में ही सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले तेज गेंदबाज बच्चों, तेज गेंदबाजों की अगर बात करें तो सबसे ज्यादा टेस्ट मैच में किसके हैं बच्चों विकेट? जेम्स एंडरसन के हैं बच्चों, ठीक है। भारत की 2 बार की किस ओलंपिक पदक विजेता को बैडमिंटन विश्व महासंघ की जो एथलीट कमीशन है उसका सदस्य नियुक्त किया गया है? उसका सदस्य इस क्वेश्चन में ही आंसर भी दे दिया। जो बैडमिंटन का विश्व महासंघ है उसका एक एथलीट कमीशन होता है, उसका सदस्य नियुक्त किसे किया गया है? पीवी सिंधु को किया गया है। किसको बच्चों? पीवी सिंधु को किया गया है। 2025 तक रहने वाली हैं। कब तक? 2025 तक रहने वाली हैं। भारत में 20-25 दिसंबर, 20 से 25 दिसंबर 2021 तक का सप्ताह किस रूप में मनाया जा रहा है? दिसंबर में बच्चों एक सप्ताह मनाया गया भारत में, उस सप्ताह का नाम है सुशासन सप्ताह। सुशासन सप्ताह क्यों? क्योंकि सुशासन दिवस भी दिसंबर में ही मनाया जाता है, अटल बिहारी वाजपेयी जी के जन्मदिन पे, ठीक है। और वो जन्मदिन यानी कब होता है? 25 दिसंबर को। तो 20 से 25 दिसंबर तक सुशासन सप्ताह मनाया गया। क्या?
सुशासन सप्ताह बच्चों मनाया गया। तसमेन्यू, न्यूलैंड और चुमुकेदिमा, ये बच्चों तीन जिले बनाए गए नए। ये जो तीन है नए जिले बनाए गए, एक ही बार पढ़ूंगा, दो बार पढ़ने की मेरी भी हिम्मत नहीं हो रही है, ठीक है। चलो तो ये जो है तीन नए जिले बनाए गए हैं, कौन से राज्य में बनाए गए हैं जल्दी बताओ, कौन से राज्य में बनाए गए हैं ये? <laughs> नागालैंड में। बहुत बढ़िया बच्चों, ये नाम चंद्रशेखर कह रहे हो, ये पंजाब का नाम दिख रहा है, ये पंजाब वाला नाम दिख रहा है, ऐसे गड़बड़ क्यों करते हो आप? ये तो कॉमन सेंस लगाओ ऐसे क्वेश्चनों में, कॉमन सेंस कि देखो बच्चों ना तो पंजाब हो सकता है ना तो बिहार हो सकता है, तो फिफ्टी फिफ्टी तो पहले ही हो गया है ना, फिफ्टी फिफ्टी तो पहले ही हो गया, क्यों ये दो तो बिहार और इसमें कहाँ ये जिले मिलेंगे, तो अब याद रखना है नागालैंड में, ठीक है। नागालैंड के तीन जिले हैं और अब जिले हो गए वहां पे पंद्रह। पहले यूरोपीय राष्ट्र का नाम जिसने भांग के निजी इस्तेमाल को मंजूरी दे दी है, मतलब भांग ऐसा तो नहीं है आप क्या करके दुकान लगा के बैठ जाओ कि मैं तो भांग बेचूंगा, ऐसा तो नहीं है, लेकिन <laughs> निजी इस्तेमाल जो लोग करते हैं उसको बच्चों अनुमति देने वाला पहला यूरोप का राष्ट्र बन गया है माल्टा, ठीक है, माल्टा बन गया है। और उसके अनुसार बच्चों चार पौधे उगा सकते हैं केवल अपने अपने यूज के लिए, ठीक है, यानी केवल अपनी जिंदगी तबाह करने की जो है अनुमति है, दूसरों की जिंदगी तबाह करने की अनुमति नहीं है, ठीक है बच्चों। और सात ग्राम भांग जो है संग्रह की अनुमति है, यानी सात ग्राम जो है रख सकते हो अपने खुद के यूज के लिए। चलो बहुत बढ़िया। बीबीसी ने sports personality of the year 2021 का खिताब किसे दिया है? बीबीसी आप जानते हो, ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन, ठीक है। बीबीसी जो है, अगर आपको इंडिया के खिलाफ कुछ भी सुनना है तो आप बीबीसी के इंटरव्यू देख लिया करो, है ना। अगर आपको लग रहा है कि इंडिया के खिलाफ कुछ सुनने का मन है, बीबीसी के सारे इंटरव्यू खिलाफ ही जाएंगे, ठीक है। वो मतलब हर वक्त देश को बदनाम करने के चक्कर का कोई भी मौका मतलब चूकता नहीं है बीबीसी। तो लेकिन ये इसका एक पुरस्कार है, ये हमें याद करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि हमारे एग्जाम में बहुत आने की इसकी संभावना रहती है। वे BBC sports personality of the year 2021 चुना गया है एम्मा रादुकानु को। एम्मा रादुकानु ने कौन सा ओपन जीता था पिछले बार बच्चों? इन्होंने जीता था ओपन कौन सा? लास्ट वाला यूएस ओपन, है ना। यूएस ओपन का खिताब जीता था किसने? एम्मा रादुकानु ने। कौन सा जीता था बच्चों? यूएस ओपन का एम्मा रादुकानु ने जीता था, ठीक है। चलो, देश के किस शीर्ष खिलाड़ी ने राष्ट्रीय बिलियर्ड्स खिताब को ग्यारहवीं बार जीत लिया है बच्चों? राष्ट्रीय लेवल की जो चैंपियनशिप होती है, जो हमारे देश के अंदर अंदर की चैंपियनशिप होती है, राष्ट्रीय का मतलब है जो देश के खिलाड़ी जिसमें हिस्सा लेते हो केवल, ठीक है। तो वो जो है बच्चों, जो बिलियर्ड्स खिलाड़ी हैं हमारे यहाँ, एक ही है बेस्ट, पंकज आडवाणी, है ना। तो पंकज आडवाणी ने जीती है ग्यारहवीं बार। कौन सी बच्चों? ये ग्यारहवीं बार जीती है पिछले बार, ठीक है। राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया गया? आपको पता है अंतर्राष्ट्रीय जो मतलब बच्चों अंतर्राष्ट्रीय उपभोक्ता के अधिकार दिवस है वो तो मनाया जाता है पंद्रह मार्च को। कब? पंद्रह मार्च को जो है उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे, और राष्ट्रीय लेवल पे मनाया जाता है वो कब? चौबीस दिसंबर को। कब बच्चों? चौबीस दिसंबर को मनाया जाता है विश्व उपभोक्ता अधिकार पंद्रह मार्च को मनाया जाता है, ठीक है। एनसीसी के कैडेटों द्वारा तैयार राष्ट्रीय एकता गीत कितनी भाषाओं में रचा गया है? एनसीसी के कैडेट्स ने लिखा है राष्ट्रीय एकता गीत, वो कितनी भाषाओं में बच्चों? 22 भाषाओं में लिखा गया है। कितनी? 22 भाषाओं में वो लिखा गया है, ठीक है बच्चों। ज्ञानपीठ पुरस्कार और विजेता का कौन सा जोड़ा सही है? जल्दी बताओ मुझे, ये वाला सवाल बताओ मुझे बच्चों। लास्ट 25 सवाल रह गए हैं ना, आज 100 से भी थोड़े से ऊपर निकल गए हैं सवाल, लगभग 114 हैं, तो लास्ट 25 सवाल रह गए हैं, यानी 15 मिनट की क्लास और रहेगी। ये क्या है जल्दी बताओ, ठीक है या गलत? कौन सा जोड़ा सही है? देखो बच्चों, मैंने कहा था आपको कि छप्पन, जब आप फूंक मारोगे ना, फूंक मारते मारते क्या होगा बच्चों, छप्पन इंच का हो जाएगा सीना, यानी ये गलत है। और बच्चों जब एक बार फूंक मार दी तो अगला वाला मिलेगा। जब ये छप्पन यहां आना चाहिए, इसका मतलब सीधी सी बात है ये वाला तो गलत है जो लिखा हुआ है, यानी सत्तावनवा दामोदर मौजो और नीलमणि फूकन को जो असम भाषा के लिखे लेखक हैं, असमिया भाषा के बच्चों, तो उनको मिला छप्पनवा। और बच्चों कोंकणी के जो हैं नील, वो जो दामोदर मौजो, उनको मिला है सत्तावनवा। तो याद रखना है, बहुत महत्वपूर्ण पुरस्कार है भाई, बहुत ही महत्वपूर्ण है ज्ञानपीठ पुरस्कार, ठीक है, ये इनको मिला है। चलो अगला क्वेश्चन है हमारा, ये मैंने आपको पहले पढ़ा दिया था, एक बार देख लेना। एशियाई हॉकी चैंपियनशिप ट्रॉफी जो है उसमें भारत ने कौन सा पदक जीता है? एशियाई हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी 2021, एशिया की, भारत की नहीं, ठीक है। जैसे मैंने बताया था जूनियर हॉकी विश्व कप किसने जीता था? अर्जेंटीना ने, है ना। जूनियर हॉकी विश्व कप मैंने अभी बताया था जो कहां हुआ था, कलिंग भुवनेश्वर में, वो अर्जेंटीना ने जीता था। ये एशिया की हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी है, इसमें भारत का पदक था कांस्य बच्चों, कौन सा? कांस्य पदक जीता। कोरिया ने जापान को हरा के स्वर्ण पदक, यानी पहले नंबर पे कौन, ये जीती किसने ट्रॉफी? ट्रॉफी किसने जीती? कोरिया ने जीती। भारत ने क्या जीता? कांस्य पदक जीता। जो एशिया की हॉकी चैंपियनशिप है उसमें कांस्य पदक जीता भारत ने। केंद्र सरकार ने 1 अप्रैल 2022 से 100% साक्षरता के लिए किस अभियान को शुरू करने की घोषणा की थी? बच्चों 1 अप्रैल से कि 100% साक्षरता होनी चाहिए हमारे यहाँ, 100% लिटरेसी होनी चाहिए। इसके लिए केंद्र सरकार ने किस अभियान को शुरू करने की घोषणा की? नव भारत साक्षरता अभियान। बच्चों क्या? नव भारत साक्षरता अभियान को शुरू करने की घोषणा की थी। 2021 के फॉर्मूला वन चैंपियन, ठीक है बच्चों, जो 20-22 रेस होती हैं उसमें जिसके सबसे ज्यादा पॉइंट होते हैं उसे उस साल का चैंपियन बना दिया जाता है, घोषित कर दिया जाता है। किसी एक रेस के आधार पर नहीं, पूरे साल के प्रदर्शन के आधार पर ये जो है बनाया जाता है। और ये बने पिछले साल कौन? पिछले साल ये बने बच्चों मैक्स वेरस्टापेन, जिनकी टीम का नाम है रेड बुल। 2021 के फॉर्मूला वन चैंपियन कौन है बच्चों? मैक्स वेरस्टापेन है। कौन है?
मैक्स वेरस्टपेन है 2021 के, ठीक है। चलो रेड बुल इनकी टीम का नाम है। संगठन और उसके प्रमुख का कौन सा जोड़ा ठीक है? डब्ल्यू एच ओ के टेड्रोस एडहोनम है, बिल्कुल ठीक है। डब्ल्यूटीओ की पहली महिला अध्यक्ष, पहली अफ्रीकी अध्यक्ष नागोजी ओकोंजो इवेला, बिल्कुल ठीक है। विश्व बैंक यानी जिसके पास पूरा माल हो, पूरे विश्व का माल हो, ठीक है, यानी मालपास, विश्व बैंक डेविड मालपास, लेकिन एडीबी के नहीं है, एडीबी के हैं मसत्सुगु असाकावा। कौन है? मसत्सुगु असाकावा है बच्चों एडीपी के, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है, कौन सा जोड़ा सही है? नास्कॉम की पहली महिला अध्यक्ष रेखा मेनन, बिल्कुल ठीक है बच्चों ये तो है ना। जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की पहली महिला निदेशक ये थी धृति बनर्जी। कौन बच्चों? धृति बनर्जी। इसका मतलब ये तो गलत है, इसका मतलब ये वाला गलत है बच्चों। इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड की पहली महिला अध्यक्ष ये धृति बनर्जी गलत है, ये आएगा यहां पे Vartika Shukla. Engineers India limited की पहली महिला अध्यक्ष Vartika Shukla, zoological survey of India की पहली महिला निदेशक है कौन? धृति बनर्जी। इसका मतलब केवल एक ही ठीक है और वो क्या है बच्चों? पहले नंबर का। वो क्या है? पहले नंबर का। रंग भेद के खिलाफ संघर्ष करने वाले किस देश के डेसमंड टूटू, बहुत ही बड़ी पर्सनैलिटी है बच्चों ना, बहुत ही बड़ी पर्सनैलिटी, रंग भेद के खिलाफ इन्होंने संघर्ष किया और इनका दिसंबर 2021 में निधन हो गया। किस देश से इनका संबंध था बच्चों? साउथ अफ्रीका से इनका संबंध था, बिल्कुल ठीक है। जहां के नेल्सन मंडेला थे वहीं के बच्चों कौन? डेसमंड टूटू थे, ठीक है। चलो, किस टीम ने तमिलनाडु को हराकर पहली बार विजय हजारे ट्रॉफी, विजय हजारे ट्रॉफी है कौन सी? जो हमारे देश में जितनी टीमें हैं वो खेलती हैं, और कौन कौन क्या क्या है इसमें? 50-50 ओवर के जो मैच होते हैं, यानी वनडे फॉर्मेट में खेली जाती है। किसमें बच्चों? वनडे फॉर्मेट में। जैसे रणजी टेस्ट मैच के फॉर्मेट में खेली जाती है, विजय हजारे वनडे फॉर्मेट में खेली जाती है। और हिमाचल प्रदेश ने पहली बार खिताब जीता तमिलनाडु को हराकर। बच्चों किसको? तमिलनाडु को हराकर। सुशासन दिवस मैंने बताया था 25 दिसंबर को अटल बिहारी वाजपेयी जी के जन्म दिवस पे मनाया जाता है गुड गवर्नेंस डे बच्चों, ठीक है। हाल ही में किसने यूएस जूनियर स्क्वैश 2021 का खिताब जीता है? यूएस में एक स्क्वैश की प्रतियोगिता होती है, 2021 में जूनियर खिताब उसका जीता है किसने? अनाहत सिंह ने। भारत की अनाहत सिंह ने, और पहले हैं वो ऐसी करने वाली पहली लड़की है भारत की बच्चों। मुंबई प्रेस क्लब द्वारा बहुत महत्वपूर्ण पुरस्कार है, क्योंकि इस व्यक्ति को एक और भी पुरस्कार दिया गया है बच्चों, ठीक है। तो इन्होंने जर्नलिस्ट ऑफ द ईयर का पुरस्कार मरणोपरांत किसको दिया? मरणोपरांत जर्नलिस्ट ऑफ द ईयर का पुरस्कार जो ये जो है बच्चों मुंबई प्रेस क्लब ने किसको दिया? दानिश सिद्दीकी को दिया। किसको बच्चों? दानिश सिद्दीकी को दिया। और दानिश सिद्दीकी को ही बाद में कौन सा बच्चों पुलित्जर पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। पुलित्जर पुरस्कार में चार भारतीयों को इस बार क्या मिला है? अवार्ड मिला है बच्चों। तो दानिश सिद्दीकी उनमें से एक हैं।
चलो अगला क्वेश्चन है सौवां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में रेणुकाजी बांध परियोजना की नींव रखी है? उसी राज्य में रखी है जो एलपीजी युक्त धुआं मुक्त, एलपीजी युक्त धुआं मुक्त, जहां की पुलिस को जो प्रेसिडेंट है उन्होंने प्रेसिडेंट कॉलर पुरस्कार से सम्मानित किया है बच्चों, वहीं किया है, ठीक है, वहीं वही राज्य तो हिमाचल प्रदेश, जिसने विजय हजारे ट्रॉफी जीती है ना, विजय हजारे ट्रॉफी जीतने वाला जो राज्य है वही राज्य, तो उसे दिया गया है। सौ में आपके कितने सवाल जो पुराने बच्चे हैं जल्दी से बताओ मुझे कितने गलत हुए? क्या आपके सारे सवाल सही हुए? क्या कुछ गलत हो गए थोड़े बहुत? क्या आप दोबारा इसमें कोई गलती होगी? जल्दी से कमेंट करके बताइए। और अगर क्लास पसंद आ रही हो बच्चों तो एक बार और लास्ट लाइक और शेयर करेंगे, एक बार और लास्ट ये लाइक शेयर करेंगे जिससे और बच्चों को भी इसका फायदा मिल सके। अगर 80 क्वेश्चन भी ठीक है तो मैं संतुष्ट हूँ, इसका मतलब जो 20 हैं वो आज हो जाएंगे सही, है ना, जो 20 हैं वो आज सही हो जाएंगे। 80 तक भी ठीक है तो मुझे कोई इशू नहीं है बच्चों, मेरे ख्याल से फिर आपकी अच्छी तैयारी है। आज के क्वेश्चन लेकिन सारे अच्छे हैं, मैं भी मतलब मुझे ना कभी कभी क्वेश्चन ऐसे आते हैं कि जो बहुत मतलब हैं इंपॉर्टेंट लेकिन पढ़ने में आनंद नहीं आता उन्हें। ये सारे के सारे क्वेश्चन ऐसे थे जिन्हें पढ़ने और पढ़ाने दोनों में आनंद आ रहा है बच्चों, है ना। <coughs> चलो अगला क्वेश्चन, स्वास्थ्य सूचकांक 2021 में किस राज्य को लगातार चौथी बार पहला स्थान मिला? स्वास्थ्य सूचकांक में पहला स्थान मिला बच्चों केरल को, है ना, केरल को लगातार चौथी बार मिला है बच्चों, ठीक है, पहला स्थान। हाल ही में किस पूर्व राजनयिक को देश का नया उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है हमारे? अजीत डोभाल हैं। उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार बनाया गया था विक्रम मिस्री जी को। किसको? विक्रम मिस्री जी को बच्चों। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने 26 दिसंबर 2021 को किस शहर में BrahMos aerospace BrahMos aerospace cruise missile निर्माण की एक इकाई का उद्घाटन किया? यानी एक बनेगी वहां पे बच्चों, एक यूनिट बनेगी जिसमें ब्रह्मोस का निर्माण किया जाएगा, तो लखनऊ में किया गया। कहां पे बच्चों? लखनऊ में किया गया। हाल ही में किसे सुशीला देवी साहित्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया? सुशीला देवी साहित्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया किसको बच्चों? अनुकृति उपाध्याय को। किसको? अनुकृति उपाध्याय को। जिरकॉन हाइपरसोनिक मिसाइल सिस्टम किसका है बच्चों? रूस का है। अगर हुआसोंग आए, हुआसोंग किसकी है बच्चों? हुआसोंग वाली जो सीरीज है वो है नॉर्थ कोरिया की। कहां की? नॉर्थ कोरिया की है हुआसोंग वाली। लेकिन अगर बात आए जिरकॉन तो वो है बच्चों कहां की? हमारे यहां की, मतलब रूस की। कहां की बच्चों? रूस की, ठीक है। उत्तर प्रदेश ने किसे हराकर ग्यारहवीं जूनियर राष्ट्रीय पुरुष हॉकी चैंपियनशिप जीती है? ग्यारहवीं जूनियर राष्ट्रीय पुरुष हॉकी चैंपियनशिप जीती है उत्तर प्रदेश ने, किससे हरा के? जल्दी बताओ।
बस दस सवाल हो रहे हैं बच्चे। किसे? उत्तर प्रदेश ने जीती है, ये तो याद है। चंडीगढ़ को हराया। किसको बच्चों? चंडीगढ़ को हराया। तो आपको ध्यान रखना है, उत्तर प्रदेश ने किसे हराकर ग्यारहवीं जूनियर राष्ट्रीय पुरुष हॉकी चैंपियनशिप का विजेता आपको याद रखना है, उत्तर प्रदेश है। राष्ट्रीय जूनियर जो ग्यारहवें नंबर की हुई है, पुरुष हॉकी चैंपियनशिप का विजेता कौन है बच्चों? उत्तर प्रदेश है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस बॉलीवुड अभिनेत्री को जानवरों के अनुकूल फ़ैशन उद्योग के समर्थन में, यानी ऐसा फ़ैशन उद्योग हो जिसमें जानवरों की चर्बी वगैरह यूज़ नहीं होती हो, <coughs> यानी जानवरों के लिए जिस पे अत्याचार ना करना पड़े, उन्हें मृत्यु ना देनी पड़े बच्चों, ठीक है। पेटा एक ऐसी संस्था है <coughs> किसके लिए काम करती है? जो जानवरों के अधिकारों के लिए काम करती है बच्चों। तो पेटा का पर्सन ऑफ़ द ईयर किसे दिया गया है? ये दिया गया है बच्चों, थैंक यू शिवम, ये दिया गया है किसको? आलिया भट्ट को। किसको दिया गया है बच्चों? आलिया भट्ट को दिया गया है, ठीक है। चलो बच्चों, आलिया भट्ट को पेटा का, और people for the ethical treatment of animals, PETA की फुल फॉर्म भी आती है, people for the ethical treatment of बच्चों, है ना। चलो एनिमल्स। किस देश के शतरंज मास्टर्स मैग्नस कार्लसन ने फिडे विश्व चैंपियनशिप का खिताब जीत लिया? फिडे जो संस्था है उसका संबंध किससे है? फिडे जो शतरंज की सर्वोच्च संस्था है, शतरंज की सर्वोच्च संस्था है फिडे। तो शतरंज की जितनी भी प्रतियोगिताएँ उसका आयोजन कौन करवाता है? फिडे करवाता है बच्चों। और फिडे का खिताब जीता है, यानी वर्ल्ड चैंपियनशिप जीती है किसने? मैग्नस कार्लसन ने। और मैग्नस कार्लसन कहाँ के हैं बच्चों? नॉर्वे के हैं। और इनको हमारे भारत के एक बच्चे ने दो बार चार महीने के अंदर हरा दिया है, दो बार हरा दिया है। क्या नाम है बताना उन बच्चे का नाम? बच्चे का नाम क्या है जिसने हराया है? जल्दी से बताओ, जल्दी बताओ क्या नाम है उस बच्चे का। आर प्रज्ञानानंद, बिल्कुल ठीक है, आर प्रज्ञानानंद उस बच्चे का नाम है भाई, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। चलो, ये नॉर्वे के हैं, <laughs> राजधानी वहां ओस्लो है, पांचवीं बार वर्ल्ड चैंपियन ये बने हैं बच्चों। हाल ही में यूनेस्को की मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत में, अमूर्त सांस्कृतिक विरासत यानी कल्चरल हेरिटेज, एक तो होती है कैसी कल्चरल हेरिटेज जो हमें दिखाई दे बच्चों, ठीक है, जो सामने कुछ बिल्डिंग बनी हुई हो वो, एक है जो दिखाई ना दे, अमूर्त है जिसकी कोई मूर्ति नहीं है बच्चों, ठीक है। तो उसमें बच्चों सूची में भारत की चौदहवीं विरासत के तौर पर किसे शामिल किया गया है? किसे? दुर्गा पूजा को। बहुत बढ़िया, दुर्गा पूजा को शामिल किया गया है, ठीक है। पश्चिम बंगाल की दुर्गा पूजा जो होती है फेमस है बच्चों, ठीक है। 14 दिसंबर 2021 को किस राज्य को नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड से सम्मानित किया गया है? नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन यानी ऊर्जा संरक्षण के क्षेत्र में जिसने बहुत अच्छा काम किया हो बच्चों, तो ये राजस्थान को मिला है। ये पुरस्कार किसको मिला है? राजस्थान को मिला है। राष्ट्रीय किसान दिवस किसके जन्म दिवस पे मनाया जाता है? जो चौधरी चरण सिंह हमारे पूर्व प्रधानमंत्री थे बच्चों, ठीक है। और 23 दिसंबर को ये मनाया जाता है। कब? 23 दिसंबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय किसान दिवस बच्चों। हुरून रिसर्च इंस्टीट्यूट है एक, उसकी एक रिपोर्ट के अनुसार अमेरिका और चीन के बाद यूनिकॉर्न, यूनिकॉर्न कंपनी सबसे ज्यादा कौन से देश में है? देखो सबसे ज्यादा यूनिकॉर्न तो कहां पे है? नंबर एक पे अमेरिका में सबसे ज्यादा यूनिकॉर्न है। दूसरे नंबर पे बच्चों यूनिकॉर्न कहां पे है? चीन में है। और तीसरे नंबर पे यूनिकॉर्न कहां है बच्चों? भारत में। यूनिकॉर्न का मतलब है ऐसा स्टार्टअप, ऐसी अभी जो हाल ही में शुरू हुई हो कंपनी, जिसे बच्चों क्या हो, जिसकी एक अरब डॉलर कीमत हो गई हो, जिसकी एक अरब डॉलर की कीमत जिसने अपनी प्राप्त कर ली हो, ठीक है बच्चों, जो इसकी वैल्यू मार्केट में एक अरब डॉलर हो बच्चों, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है, भारतीय उद्योग परिसंघ द्वारा निम्न में से किस आईआईटी संस्थान को इनोवेटिव संस्थानों में पहला स्थान दिया गया है? आईआईटी रुड़की को। इनोवेटिव का मतलब है जो कुछ नया करें, तो आईआईटी रुड़की को दिया गया है भारतीय उद्योग परिसंघ द्वारा ये पुरस्कार बच्चों, ठीक है। किस राज्य सरकार ने ट्रांसजेंडर जो होते हैं बच्चों, ठीक है, ट्रांसजेंडर को पुलिस में एक परसेंट आरक्षण देने की घोषणा की है, जिससे वो भी जो मेन समाज है उसमें शामिल हो जाएं, उनको भी इज्जत मिले, उन्हें भी इज्जत का एक पेशा मिले बच्चों, ठीक है। तो कर्नाटक की सरकार ने एक परसेंट आरक्षण दिया है बच्चों, ठीक है। इसकी पीडीएफ आपको मिलेगी, RW current affairs Telegram channel है बच्चों, लगभग लगभग साठ तिरसठ हजार बच्चे हैं इस पे, ठीक है। अब लास्ट में आपको बताऊं कि एक जो हम रैपिड फायर करते हैं बच्चों, ठीक है, क्योंकि रोजाना जो है वो पॉसिबल नहीं हो पा रहा है मेरे लिए भी, वो मेरे लिए नहीं हो पा रहा है, फिर बिल्कुल मतलब हेल्थ इश्यूज कुछ हो जाते हैं, उसके बाद आपकी क्लास एक आध बार छोड़नी पड़ जाए तो उससे तो अच्छा है कि सुबह की क्लास ना डिस्टर्ब हो। इसलिए बच्चों रैपिड फायर को हम करेंगे, देखो मंडे, हम मंडे करेंगे, ट्यूसडे में मैं उसे फिर अगले दिन का जो बुधवार का होगा उसे तैयार कर लूंगा ट्यूसडे में, ठीक है। तो फिर हम वेडनेसडे करेंगे, फिर वेडनेसडे के बाद थर्सडे में मैं घर पे उसे तैयार कर लूंगा और फ्राइडे में करेंगे बच्चों, ठीक है। तीन दिन रैपिड फायर करेंगे, प्लस जो संडे होगा आज के अलावा अगले संडे से, संडे की शाम को वही रहेगा, नौ बजे ही रहेगा। कब? रात को नौ बजे ही रहेगा बच्चों, ठीक है। तो वही नौ बजे रहेगा। और संडे को शाम को हम क्या कर सकते हैं बच्चों, एक सौ क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट, ठीक है, जो रोजाना हम कर रहे थे लेखपाल वगैरह के लिए, कितने क्वेश्चन का, तीस का, तो सौ का ही एक, एक साथ कर लेंगे। और अगर आप कहोगे तो एक सौ पच्चीस क्वेश्चन का कर लेंगे, जितना आप कहोगे उतने का कर लेंगे बच्चों, ठीक है। एक सौ पच्चीस का कर लेंगे चाहे सौ का कर लेंगे, यानी तीन रैपिड फायर हो जाएंगे। और लगभग अगर एक सौ पच्चीस करें तो तीस तीस वाली तो मान लो चार क्लास हो गई है ना, तीस तीस वाली चार क्लास लगभग एक तरह से हो जाएंगी, ठीक है। क्योंकि मैं फिर ऐसी कम से कम ऐसा करें जिसे हम लंबे टाइम तक चला सकें, फिर ये लगातार चलता रहेगा बच्चों, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही रखते हैं बच्चों। आप इतनी बड़ी संख्या में आए उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जो आपको लगता है किसी और बच्चे के लायक भी ये क्लास है, जिसे कम से कम आप ये चाहते हो कि उसका भी भला हो जाना चाहिए, उसके साथ ही जरूर शेयर करिएगा, ठीक है। आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलते हैं, धन्यवाद।